आप सभी का एक बार फिर historiography की इस क्लास में Arya EduApp की तरफ से स्वागत है। आज का अपना टॉपिक रहेगा आदर्शवादी परंपरा, जिसमें डिल्थे, क्रोचे और collingwood है। आदर्शवादी परंपरा नाम देखकर थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकता है, तो पहले तो इस शब्द की व्याख्या करनी पड़ेगी, आदर्शवादी परंपरा। और इसमें तीन विचारक हैं, डिल्थे, क्रोचे, डिल्थे जर्मनी के थे, क्रोचे इटली के, और आर जी collingwood ये ब्रिटेन के थे, ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में। इन तीनों विचारकों पर थोड़ी चर्चा होगी। हर एक पर 15-20 मिनट, घंटे भर की क्लास में, घंटे भर में हम इस टॉपिक को पूरा करेंगे। हालांकि डिल्थे, क्रोचे और collingwood तीनों पर दो-दो घंटे की क्लास भी कम रहती है, लेकिन हमें एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से समय कम है, टू द पॉइंट अप्रोच अपनानी पड़ेगी। इन पर डिटेल विश्लेषण बाद में फिर कभी टाइम मिलेगा तो मैं क्लास ज़रूर डालूंगा। यहाँ पे हमें टू द पॉइंट एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग इसमें चलना है। यहाँ पर जो मुख्य चीज़ है आदर्शवाद, ये जो शब्द है आइडियलिस्टिक ट्रेडिशन, ये शब्द के अर्थ के कारण कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। यहाँ आदर्शवाद से जो तात्पर्य है, एक आइडियल स्थिति न होकर, एक मानक स्थिति न होकर, जैसे सामान्यतः मान देते हैं आदर्श एक ऐसा मानक है, तो यहाँ ये मानक नहीं है, बल्कि यहाँ पर ये बल किस पर देते हैं, विचार पर बल देते हैं। यहाँ पर आदर्शवादी परंपरा में जो मुख्य अवधारणा है वो ये है कि ये दार्शनिक विचारों पर आधारित है। और हम देखते भी हैं कि क्रोचे कहते हैं कि समस्त इतिहास समसामयिक है, collingwood कहते हैं कि समस्त इतिहास विचारों का इतिहास है। डिल्थे तो क्लियरली इस आधार पर कि ऐतिहासिक ज्ञान मानव निर्मित है, इसलिए वीको की ट्रेडिशन को आगे बढ़ाते हुए ये कहते हैं कि इतिहास का संपूर्ण ज्ञान हो सकता है, क्योंकि जिस चीज़ को मनुष्य ने निर्मित किया है उसको पूरी तरह से जाना जा सकता है। तो यहाँ पर एक तो आदर्श शब्द का अर्थ समझना है। ये आदर्शवादी परंपरा हीगल के समय से शुरू हुई थी। हीगल, मार्क्स, ये भी इसी आदर्शवादी परंपरा के थे, लेकिन हमें इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें देखना है। तो इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डिल्थे, क्रोचे और collingwood के साथ हम शुरू मानते हैं। वैसे आदर्शवाद हीगल से शुरू माना जाता है। अगर pure philosophical point of view से देखें, then idealism culminates in the philosophy of Hegel. Hegel was the person who gave the idea of being, becoming, uh, uh, sorry, बीइंग और जो सत्य, संभूत और इस तरह की अवधारणा दी थी, तो उसके आधार पर जो अवधारणा है, हीगल की अवधारणा ज़्यादा है। हिस्ट्री में हीगल से प्रेरित होते हुए मार्क्स ने बाद में इसको आगे बढ़ाया, डिल्थे, क्रोचे और collingwood में इस आदर्शवादी परंपरा को आगे बढ़ाया है। यहाँ पर आदर्शवाद का ये अर्थ समझने के आधार पर कि ये मानक नहीं बल्कि एक विचार है, यहाँ पर इसकी कुछ बेसिक विशेषताओं को हमें प्रारंभ में ही मैं इसको आउटलाइन कर दूं कि स्टूडेंट्स को ये कंफ्यूज नहीं हो कि आदर्शवाद बेसिकली है क्या। तो शुरुआत में इसकी बेसिक तीन चार विशेषताएं आप इसमें नोट कर लीजिए कि क्या विशेषताएं हैं। उसके बाद हम एक एक डिल्थे, क्रोचे और collingwood पे चलते जाएंगे। पहली जो विशेषता है वो ये है कि यहाँ पर जैसा मैंने बताया विचार महत्वपूर्ण है। क्या है? आदर्शवाद में विचार महत्वपूर्ण है। मैं बिल्कुल टेलीग्राफिक लैंग्वेज में एकदम शॉर्ट लिखा रहा हूँ, कंसोलिडेटेड चीज़ क्रिस्टल फॉर्म में, ताकि स्टूडेंट उसको इजीली आइडेंटिफाई कर लें कि यहाँ पर विचार महत्वपूर्ण है। और अब कैसे महत्वपूर्ण है ये इनकी डेफिनेशंस में और इनको आगे पढ़ेंगे तो हमारे सामने आ जाएगा। दूसरा है कि यहाँ पर मानव चेतना की महत्वपूर्ण भूमिका है। मानव चेतना की महत्वपूर्ण भूमिका है, महत्वपूर्ण भूमिका है। दूसरी विशेषता इसकी यह है कि यहाँ पर मानव चेतना की बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि विचार कहाँ पर होंगे? मनुष्य के मस्तिष्क में होंगे, उसकी चेतना में होंगे, इसलिए यहाँ पर मानव चेतना की बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका है। तीसरी यह है कि ये वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में अतीत का अध्ययन करते हैं। तो वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में परिप्रेक्ष्य में अतीत का अध्ययन, और यहाँ पर महत्वपूर्ण हमें सभी इतिहास समसामयिक इस लाइन की जब व्याख्या करेंगे तब ये चीज़ समझ में भी आ जाएगी। वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में अतीत का अध्ययन करते हैं। ये जो विचारधारा है ये आदर्शवादी विचारधारा कहलाती है। और इसमें चौथी है, ये मानते हैं कि इतिहास में जो सामान्य और जो विशेष है इसका समन्वय होता है। इतिहास में सामान्य व विशेष का समन्वय होता है, मूर्त और अमूर्त का समन्वय होता है, वह विशेष का समन्वय होता है। ये इन चार विशेषताओं के आधार पर आप इन चार को नोट डाउन कर लेना, आपको आदर्शवाद का बेसिक अर्थ समझ में आ जाएगा कि बेसिकली आदर्शवाद क्या है। मैं फिर से रिपीट कर दूं, ये आदर्शवाद में विचार महत्वपूर्ण है, मनुष्य की चेतना महत्वपूर्ण है, वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में अतीत का अध्ययन किया जाता है कि इसीलिए सभी इतिहास समसामयिक बन जाता है क्रोचे के शब्दों में। और इतिहास में सामान्य व विशेष का, जनरल और पर्टिकुलर का एक कॉम्बिनेशन, एक समन्वय यहाँ पर होता है। ये है बेसिकली आदर्शवादी परंपरा और ये हैं तीन थिंकर्स। आदर्शवाद पे थोड़ी सी और चर्चा करते हुए कि इसके अंतर्गत इतिहास की जो प्रकृति है इसको दर्शन शास्त्रीय दृष्टि से इस पर विचार किया गया है। तो इसमें अगर हम पांचवी इसकी विशेषता देखें तो पांचवी विशेषता हो सकती है इसमें कि आदर्शवादी परंपरा में इतिहास की प्रकृति पर, इतिहास की प्रकृति पर दर्शन शास्त्रीय दृष्टि से या दार्शनिक दृष्टि से, दर्शन शास्त्रीय दृष्टि से विचार किया गया है, विचार या चिंतन इस पे किया जाता है। ये बेसिकली आदर्शवादी परंपरा है। क्रोचे और जो collingwood हैं, ये इन्होंने तो सापेक्षवादी विचारों में भी इतिहास लेखन हेतु दर्शन शास्त्रीय औचित्य दिया है। रिलेटिविस्टिक हिस्ट्री की हम बात करेंगे, सापेक्षवादी इतिहास से कि किस तरह से ये कंसेप्ट है, और इसके लिए भी एक दर्शन शास्त्रीय जस्टिफिकेशन दिया है, फिलोसॉफिकली उसको जस्टिफाई किया है कि सापेक्ष जो इतिहास है, सापेक्ष इतिहास किस तरीके से वैलिड है, इस चीज़ की भी वो व्याख्या करते हैं। ऐतिहासिक जो सापेक्षवाद है, इसको हम ये कह सकते हैं कि बेसिकली वो इसकी व्याख्या करते हैं कि सारा इतिहास व्याख्या पर आधारित है, इसलिए सारा इतिहास सापेक्ष है। यहाँ पर चीज़ें इंटररिलेटेड हैं। पिछली क्लास में हमने ऐतिहासिक व्याख्या पर चर्चा की थी, तो व्याख्या वाली चीज़ भी बार-बार यहाँ पर निकल कर सामने आएगी। चीज़ों को आप इंटररिलेट करते हुए, पूर्व ज्ञान से जोड़ते हुए आप इसको, इसका अध्ययन करना। आदर्शवादी दृष्टिकोण है, इसके अनुसार इतिहास की जो व्याख्या है ये विश्व की दार्शनिक व्याख्या पर आधारित होती है। इतिहास की व्याख्या विश्व की दार्शनिक व्याख्या पर आधारित है।
दार्शनिक व्याख्या पर आधारित है। इतिहास की व्याख्या विश्व की दार्शनिक व्याख्या पर आधारित है। ये छोटी छोटी कंसोलिडेटेड फॉर्म में मैं चीज़ें इसलिए लिखा रहा हूँ कि फैक्चुअल के साथ साथ आप इसके अवधारणात्मक चीज़ों को, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं कि इनमें से कौन सी चीज़ सही है, कौन सी चीज़ इसमें गलत है, या कई आजकल इसमें जो क्वेश्चन आते हैं वो ख़ास तौर पर इस तरह के आएंगे कि तीन तीन आपके सामने या चार ऑप्शन दे देंगे, इनमें से कौन से सही हैं, तो कोई से दो सही हैं, कोई से तीन सही है, या कौन सा सही है। तो थोड़ा सा अवधारणात्मक चीज़ों को समझना पड़ेगा। अवधारणात्मक चीज़ों को समझने के लिए हमारे पास एक कंसोलिडेटेड कुछ कीवर्ड्स होने चाहिए उस चीज़ को समझने के लिए, और ये कीवर्ड्स ही मैं आपको इसकी एक दार्शनिक परंपरा के आधार पर मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। एक पॉइंट इसमें आप और जोड़ सकते हैं कि जो आदर्शवादी दृष्टिकोण है इसके अनुसार किसी विशेष दर्शन का अनुसरण किए बिना हम विशेष दर्शन का अनुसरण किए बिना हम मनुष्य का जो है जीवन की व्याख्या नहीं हो सकती, इतिहास की व्याख्या नहीं हो सकती। तो नेक्स्ट ये है कि किसी विशेष दर्शन का अनुसरण किए बिना अनुसरण किए बिना जीवन व इतिहास की व्याख्या नहीं हो सकती। जीवन व इतिहास की व्याख्या नहीं हो सकती। यानी ये दर्शन और विचार पर बल देता है, नहीं हो सकती। बेसिकली जो कंसेप्ट है वो इसमें विचार पर है, विचार और विचार की भी व्याख्या। इसलिए यहाँ पर व्यक्तिनिष्ठ इतिहास ही इनका बनता है, ये इन पर एलिगेशन भी लगता है, ख़ास तौर पर डिल्थे पे या जो क्रोचे, सॉरी डिल्थे क्रोचे या collingwood है, इनके ऊपर ये अपने दर्शन को या अपने इतिहास को वस्तुनिष्ठ लेवल तक नहीं ले जा, ले जा पाए। विचार और विचार भी किस तरह का कि इतिहासकार का विचार, और इसके कारण से व्यक्तिनिष्ठता का एलिगेशन लगा है। यहाँ तक कि कार, ई एस कार भी लास्ट में इतिहास को तथ्यों की व्याख्या, इतिहास क्या है, जो व्याख्या इतिहासकार तथ्यों की कर दे वही इतिहासकार है, इस तरह की बात करके बेसिकली इसमें सब्जेक्टिव चीज़ों को ज़्यादा इसमें डाल दिया है, घुसेड़ दिया है। यहाँ तक कि तो जो क्रोचे जब कहते हैं कि संपूर्ण इतिहास से समसामयिक है, तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं कि समसामयिक कौन सा है, जो वर्तमान में जिसकी रेलेवेंस है वही इतिहास है, जिसकी रेलेवेंस नहीं है वो इतिहास के अतीत में तथ्य पड़ा है और जिस समय मान लीजिए उसके रेलेवेंस हो गई, प्रासंगिकता हो गई, वो फिर से वापस से इतिहासकार के मन में विचार के रूप में आकर एक समसामयिक इतिहास बन जाएगा। तो बेसिकली इसमें इससे एक चीज़ और निकल कर आती है कि जो प्रत्येक इतिहासकार है ये अपने युग के विचार और दर्शन से प्रभावित होता है और अपने युग की जो आवश्यकताएं हैं, अपने सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक दृष्टिकोण और क्या डिमांड है उस युग की, उससे ये प्रभावित होता है। तो एक बेसिक चीज़ यहाँ पर ये निकल कर आती है कि प्रत्येक इतिहासकार, ये इनका मानना है आदर्शवादी विचार का, इतिहासकार अपने युग की विचारधारा से प्रभावित होता है। अब विचारधारा में आप सारी चीज़ें ऐड कर लेना, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक प्रभावित होता है, मैं बड़ा शॉर्ट में लिखा रहा हूँ, प्रभावित होता है और उस विचारधारा के अनुसार ही वो एक दर्शन का निर्माण करता है। तो ये ऐतिहासिक विकास को समझने के लिए ये ज़रूरी है कि उसमें मानव विकास द्वारा, मानव के विचारों द्वारा निभाई गई भूमिका को प्रॉपरली समझा जा सके, क्योंकि विचार की इसमें भूमिका है। तो आदर्शवाद ये कहता है कि अगर इतिहास को समझना है तो हमें ऐतिहासिक विकास को समझना है, तो ऐतिहासिक विकास में जो मनुष्य के विचार हैं, क्योंकि समस्त इतिहास विचारों का इतिहास है, collingwood जैसा कहता है, क्रोचे कहता है कि सम समसामयिक है, उसी परंपरा को collingwood ने आगे बढ़ाया। तो सब सभी इतिहास विचारों का इतिहास है, समसामयिक है। समसामयिक होने के कारण अंतःक्रिया होगी तभी समसामयिक बनेगा, विचार होंगे, विचारों का इतिहास है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि विचारों द्वारा जो भूमिका निभाई जाती है इतिहास में उसको समझा जाए। तो ये विचार पर ज़्यादा बल देते हैं। तो इसीलिए एक दार्शनिक हैं डीन इंज, उन्होंने एक बड़ा फेमस कथन दिया था। डीन इंज ये कहते हैं कि सर्वशक्तिमान ईश्वर से भी बड़ी शक्ति इतिहासकार के हाथ में है, क्योंकि ईश्वर भी अतीत को नहीं बदल सकता, लेकिन इतिहासकार अतीत को बदल सकता है। तो डीन इंज ये जो कथन दे रहे हैं वो इसी आधार पर दे रहे हैं कि ये मैं कोटेशन लिखा दूं कि सर्वशक्तिमान ईश्वर से भी ज़्यादा, सर्वशक्तिमान ईश्वर से भी ज़्यादा शक्तिशाली जो शक्ति है इतिहासकार के हाथों में है, से भी ज़्यादा शक्ति इतिहासकार के हाथों में है।
इतिहासकार के हाथों में है, क्योंकि इतिहासकार अतीत को बदल सकता है। अतीत को कैसे बदलेगा? क्योंकि उसकी पुनर्व्याख्या होगी, वो बदल सकता है, बदल सकता है। इसीलिए क्रोचे कहते हैं कि हर युग को अपना इतिहास दोबारा से लिखना चाहिए। ये भी कहा गया है कि हर युग को अपना इतिहास लिखना पड़ेगा, हर युग को अपना इतिहास लिखना पड़ेगा तो इतिहास अतीत का वर्तमान संदर्भ में उसकी पुनर्व्याख्या होगी, क्योंकि ये अतीत को बदल सकता है, इसलिए ये ईश्वर से भी ज़्यादा पावरफुल है। अब अतीत को बदल सकता है तो यहाँ पर वस्तुनिष्ठता वाली बात की बात करना थोड़ा सा बेमानी होगी, पॉसिबल नहीं है। तो विलहेम जो डिल्थे थे, क्रोचे और कालिंगवुड, इन्होंने अपने अपने इतिहास दर्शन में आदर्शवादी दृष्टिकोण को अपने अपने एंगल से प्रधानता दी है। तीनों ही विचारों को प्रधानता देते हैं और इनमें ज़्यादा अंतर नहीं है। एक निश्चित थ्रेड या धागे में, कनेक्टिंग थ्रेड में है, they are in a definite connecting thread. If you identify one point, then you can understand the whole philosophy of idealistic historians like Dilthey, Croce and Collingwood. इन तीनों की पूरी ट्रेडिशन को आप समझ सकते हैं। तो डिल्थे यहाँ पर पहले व्यक्ति हैं जिसकी हम चर्चा करेंगे, और डिल्थे पहले व्यक्ति भी थे जिन्होंने इस प्रश्न को उठाया कि ऐतिहासिक ज्ञान का बेसिकली स्वरूप क्या है। इससे पहले एटीन सेंचुरी तक या नाइनटीन सेंचुरी के मिड तक इस तरह की चीज़ पे ज़्यादा चर्चा हुई नहीं थी। जो रांके है, रांके को कई जगह रैंक भी लिखा आता है, अब एग्ज़ाम में भी ये लिखा हो सकता है, इस पर भी बाद में हम इसके अगले टॉपिक में या नेक्स्ट टॉपिक में आएंगे, ये वीको रांके, इसका मैं रेफरेंस दे रहा हूँ। तो रांके ने जो ऐतिहासिक तत्व की बात कही थी, रांके ने इतिहास को तथ्यों पर आधारित बनाने की जो बात कही थी, हालांकि रांके इतिहास को फिर उस एक फिलोसॉफिकल लेवल पे नहीं ले जा पाए। जैसा कि आदर्शवादी कहते हैं कि भाई हर एक जो मानवीय जो ज्ञान है, इतिहास है, उसका एक दार्शनिक आधार होना चाहिए। रांके उसको उस तरह के एक फिलोसॉफिकल बेस पे नहीं ले जा पाए। Ranke failed to took the history on the basic foundation of philosophy, उस लेवल तक नहीं ले जा पाए। तो डिल्थे ने यहाँ पर पहली बार इस चीज़ में सफलता प्राप्त की कि ऐतिहासिक ज्ञान के स्वरूप को आइडेंटिफाई करने का प्रश्न उठाया, और ये प्रश्न रांके ने शुरुआत की थी, लेकिन रांके केवल तथ्यों तक उलझ कर रह गए, रांके व्याख्या पर नहीं जा पाए, रांके विचार पर नहीं जा पाए। तो यहाँ पर अब हम शुरू कर रहे हैं पहले विचारक विल्हेम डिल्थे से। जर्मनी में इनका जन्म हुआ था, विल्हेम डिल्थे। विल्हेम डिल्थे, इनका जीवन काल 1833 से 1911 तक है, 1911 तक। और ये बेसिकली जन्म इनका जर्मनी में हुआ था, लेकिन इनकी मृत्यु इटली में हुई थी। इनका जन्म जर्मनी में हुआ था। और डिल्थे की जो ये पहले जैसा मैंने बताया कि पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने रांके के ऐतिहासिक तत्व को गंभीरता से लिया, रांके के ऐतिहासिक तत्व को गंभीरता से लेने वाले पहले व्यक्ति, गंभीरता से लेने वाले पहले व्यक्ति। क्योंकि समय कम है इसलिए मैं इन चीज़ों को केवल फैक्चुअल चीज़ों तक और इनकी फिलोसॉफिकल डेप्थ की जो चीज़ है उनको भी कंसोलिडेटेड क्रिस्टल फॉर्म में I am trying my level best to so that you can get crystal ideas, आपको कंसोलिडेटेड आइडियाज़ मिल सकें और उनके बेसिस पर किसी भी तरह का क्वेश्चन हो तो आप उसमें एक इंटेलिजेंट गेस लगाने में भी सफल हो सकें। तो ये ऐतिहासिक तत्वों को गंभीरता से लेने वाले पहले व्यक्ति थे और इन्होंने इस चीज़ पर ये प्रश्न उठाया कि ऐतिहासिक ज्ञान का स्वरूप क्या होना चाहिए। डिल्थे की जो सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है इसका नाम है hermeneutics of the study of history. इनकी जो पुस्तक है, तीन पुस्तकें हैं इनकी, hermeneutics of the study of history, of the study of history, ये इनकी सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है, hermeneutics of the study of history. Hermeneutics, hermeneutics होगा ये।
Hermeneutics of the study of history, ये इनकी जो सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है। इनकी जो अन्य जो पुस्तक है वो है द एसेंस ऑफ फिलोसफी, और तीसरी जो पुस्तक है the construction of historical world in the human history. तो दूसरी पुस्तक है the essence of philosophy, the essence of philosophy. इस पर भी फिर क्वेश्चन आ सकते हैं क्योंकि तीन इनकी प्रसिद्ध किताबें हैं, तो इनमें से कौन सी किताब डिल्थे द्वारा नहीं लिखी गई है? तो दूसरी किताब है द एसेंस ऑफ फिलोसफी और तीसरी है the construction of historical world in human studies, the construction of historical knowledge knowledge in human studies, the construction of historical world in human studies, historical knowledge लिख दिया, historical world, historic historical world in human studies. ये इनकी जो तीन प्रसिद्ध पुस्तकें हैं, इनमें सबसे जो प्रसिद्ध पुस्तक है hermeneutics of the study of history, ये पहली प्रसिद्ध पुस्तक है। अब एक बेसिक चीज़ मैं आपको थोड़ा सा बैक में ले जाऊंगा क्योंकि विको हम बाद में पढ़ेंगे, रांके भी हम बाद में पढ़ेंगे। इसके बाद जो टॉपिक होगा एंड ऑफ हिस्ट्री वाला, फ्रांसिस फुकुयामा की कंसेप्ट, उसके बाद में हम उन चीज़ों पे आएंगे जिसमें विको, रांके, हर्डर, हीगल, मार्क्स, ये सारे विचारक इसमें होंगे। तो यहाँ पर मैं पहले विको के से शुरुआत करके कि, कि कौन सा विचार इन्होंने विको से प्रेरित होकर लिया और उस विचार को विको ने प्रारंभिक रूप में दिया था और इस विचार को जो वेरम फैक्टम का विचार है इसके आधार पर इन्होंने नॉलेज की दो तरह की शाखाएं बनाई, प्राकृतिक विज्ञान और मानवीय विज्ञान में इन्होंने डिल्थे ने अंतर किया। तो यहाँ पर इस टॉपिक में विको का एक कंसेप्ट है वेरम फैक्टम। मैं इसके बारे में आपसे पहले जब टॉपिक आएगा उस पर उस समय मैं डिटेल में चर्चा कर लूँगा। वेरम फैक्टम में ये एटीन सेंचुरी के बिगनिंग में विको ने ये कंसेप्ट दी थी। विको के समय विको की बेसिक समस्या ये थी कि डेकार्ट के दर्शन के कारण, due to the philosophy of Descartes, History was reduced to dust, history को मिट्टी में मिला दिया गया था। क्योंकि डेकार्ट ये चाहते थे, डेकार्ट की जो चीज़ थी वो बेसिक थीम ये थी कि जो भी ज्ञान है वो पूरी तरह स्पष्ट होना चाहिए, गणितीय ज्ञान की तरह, जैसे दो और दो चार होते हैं। Knowledge should be very clear and categorical, बिल्कुल साफ होना चाहिए। और इतिहास में चूंकि वैसा ज्ञान नहीं हो सकता, इसलिए इतिहास के ज्ञान को वो ज्ञान नहीं मानते थे। Descartes who is regarded father of modern philosophy, उन्होंने उनकी थ्योरी के आधार पर ज्ञान को बिल्कुल जीरो, इतिहास के ज्ञान को बिल्कुल नेग्लेक्ट कर दिया गया। अब वीको पहले व्यक्ति थे जिन्होंने इतिहास के ज्ञान को उस डस्ट से वापस उठा के, उस मिट्टी से वापस उठा के पुनर्स्थापित किया और इन्होंने एक थ्योरी दी, वेरम फैक्टम की थ्योरी। वेरम फैक्टम की जो वीको की थ्योरी है वो ये है कि भाई मनुष्य उस चीज़ के बारे में, आप इसको लिख लो, मैं बोर्ड पे लिखाऊंगा नहीं क्योंकि लिखाने में टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, कि मनुष्य उस चीज़ के बारे में पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट या संपूर्ण ज्ञान प्राप्त कर सकता है जिसका निर्माण उसने स्वयं किया है। ये वेरम फैक्टम का सिद्धांत है। अब चूंकि इतिहास का जो निर्माण है वो मनुष्य ने किया है, इतिहास का निर्माण मनुष्य के विचारों से होता है, विचारों से होता है, तो मनुष्य के अंदर सारी चीज़ें हैं। इतिहास का निर्माण मनुष्य ने किया है, इसलिए इतिहास का शत प्रतिशत ज्ञान मनुष्य प्राप्त कर सकता है। अब यहाँ पर वो डेकार्ट वाली जो कंसेप्ट थी उस पर ये वापस से मैं आ रहा हूँ कि डेकार्ट कहते थे कि ज्ञान ऐसा होना चाहिए जो शत प्रतिशत श्योर हो। तो वीको कह रहे हैं कि डेकार्ट से कि देखिए इतिहास का ज्ञान शत प्रतिशत प्राप्त किया जा सकता है क्योंकि इतिहास का निर्माण मनुष्य स्वयं करता है। तो वेरम फैक्टम के बेसिस पर उन्होंने इतिहास को हंड्रेड परसेंट ज्ञान संभव माना। इसी तरह गणित का ज्ञान भी मनुष्य द्वारा निर्मित है, इसलिए गणित के ज्ञान को भी वो मानते हैं कि वीको मानते हैं कि गणित का भी हंड्रेड परसेंट ज्ञान प्राप्त हो सकता है। वीको तो केवल यहीं पर रुक गए थे कि भाई जिस चीज़ का ज्ञान मनुष्य ने प्राप्त किया है वो ज्ञान मनुष्य हंड्रेड परसेंट प्राप्त कर सकता है। और वीको की समस्या थी, जैसा मैंने बताया, डेकार्ट की को काउंटर करना। अब वीको के इसी विचार को आगे बढ़ाते हुए डिल्थे ने जो ज्ञान को दो भागों में बांटा, एक प्राकृतिक विज्ञान और दूसरा मानवीय विज्ञान। ये यहाँ पर वीको की तरह ही है। तो डिल्थे ने वीको से प्रेरित होकर वीको की तरह ही इस ज्ञान को, इसको बेसिकली दो भागों में बांट दिया। एक तो प्राकृतिक विज्ञान, जो कि प्रकृति का निर्माण मनुष्य ने नहीं किया है, इसलिए हम प्राकृतिक विज्ञान का हंड्रेड परसेंट ज्ञान, शत प्रतिशत ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकते। लेकिन दूसरी चीज़ है मानवीय विज्ञान।
मानवीय विज्ञान चूँकि मनुष्य द्वारा निर्मित है, इसमें इतिहास है, दर्शन है, बाकी सारी चीज़ें हैं, गणित भी इसी में, अब मैथमेटिक्स भी बेसिकली चूँकि मनुष्य ने ही बनाई है। इस तरह से मानवीय विज्ञान चूँकि मानव निर्मित है और मानव निर्मित चीज़ का हम पूरा ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। इतिहास इसी तरह का मानव निर्मित ज्ञान है, उसका पूरा ज्ञान प्राप्त हो सकता है। तो डिल्थे ने ज्ञान के क्षेत्र को दो भागों में बांटा, प्राकृतिक विज्ञान और मानवीय विज्ञान। और इस विभाजन में इनको प्रेरणा मिली है कहाँ से? विको के वेरम फैक्टम से। तो इन दोनों में आप सिमिलरिटी काफ़ी है। ये बिल्कुल एक लाइन में कहें तो हम कह सकते हैं कि डिल्थे ने प्राकृतिक विज्ञान और मानवीय विज्ञान का अंतर बिल्कुल विको की तरह ही इसे माना है। हम इसको ये इस रूप में हम कह सकते हैं। और प्रकृति के अध्ययन की तुलना में मनुष्य का अध्ययन अधिक सुस्पष्ट तरीके से हो सकता है, क्योंकि मनुष्य की जो सारी गतिविधियाँ हैं वो मनुष्य द्वारा निर्मित हैं। अब आदमी खुद के द्वारा निर्मित चीज़ को जान सकता है। प्रकृति अब मान लीजिए ईश्वर ने बनाई है या कुदरत ने खुद बनाई है, तो प्रकृति की घटनाएँ या प्रकृति का रहस्य क्या है ये तो प्रकृति जाने या उसको बनाने वाला भगवान जाने, लेकिन मनुष्य अपनी सारी घटनाओं का निर्माता खुद है। अपने जन्म के बाद, इवोल्यूशन के बाद, इवोल्यूशन कैसे हुआ वो प्राकृतिक हो सकता है, लेकिन मनुष्य के जीवन की सारी घटनाओं का निर्माता वो स्वयं है। तो ऐसा कैसे संभव है कि वो अपने द्वारा निर्मित चीज़ों को नहीं जान सकता? इसलिए प्रकृति की अध्ययन की तुलना में मनुष्य का अध्ययन मनुष्य अधिक स्पष्ट तरीके से कर सकता है, क्योंकि उसका निर्माण मनुष्य ने स्वयं किया है। डिल्थे की जो बेसिकली रुचि थी वो मनुष्य के सार्वजनिक कार्य में थी, जो व्यक्तिगत कार्य नहीं बल्कि सार्वजनिक कार्य। इतिहास भी क्या है बेसिकली इसी इन्हीं सार्वजनिक कार्यों में वो भाग लेता है या उसी की व्याख्या करता है। डिल्थे के अनुसार इतिहास ही मनुष्य का मनुष्य का एक प्रमाणिक ज्ञान देने का एकमात्र स्रोत है। तो डिल्थे की जो बेसिक कंसेप्ट है इसके ऊपर दो तीन चीज़ें जो इतिहास के संदर्भ में जो खास तौर पे मैं बता रहा हूँ वो आप नोट डाउन कर लो कि पहली चीज़ तो ये है कि हम प्रकृति के ज्ञान की तुलना में मानव द्वारा निर्मित गतिविधियों का अधिक स्पष्ट ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। पहला तो ये कि हम प्रकृति की तुलना में, क्योंकि इस पर इस तरह के लाइन क्वेश्चन आ सकते हैं कि इनमें से कौन सा कथन सही है, प्रकृति की तुलना में मानव निर्मित चीज़ों का ज्ञान अधिक स्पष्ट तरीके से प्राप्त कर सकते हैं, अधिक स्पष्ट तरीके से प्राप्त कर सकते हैं।
क्योंकि प्रकृति का चीज़ें तो हमारे द्वारा निर्मित नहीं है, लेकिन मनुष्य की चीज़ें हमने बनाई है। दूसरी चीज़ है कि डिल्थे मानव के सार्वजनिक कार्यों में ज़्यादा रुचि लेता है। इतिहास भी सार्वजनिक कार्य ही है, सार्वजनिक कार्यों में ज़्यादा रुचि लेता है, मनुष्य के सार्वजनिक कार्यों में ज़्यादा रुचि लेता है। और डिल्थे ये भी कहता है कि मनुष्य का जो प्रामाणिक ज्ञान प्राप्त करने का एकमात्र जो स्रोत है वो इतिहास है। तीसरा ये कि इतिहास मानव का प्रामाणिक ज्ञान प्राप्त करने का ज्ञान प्राप्त करने का एकमात्र स्रोत है, क्योंकि इतिहास मानव द्वारा निर्मित है, इसलिए हम इसके आधार पर इसको जान सकते हैं। क्योंकि जो चीज़ हमने निर्मित की है वो तो हम ज़्यादा अच्छी तरीके से जान सकते हैं कि इतिहास ही मनुष्य का प्रमाणिक ज्ञान प्राप्त करने का एकमात्र स्रोत है। क्योंकि मनुष्य और इतिहासकार दोनों ही क्या है, एक जीवन प्रक्रिया के बीच स्थित है। मनुष्य और जो इतिहासकार है, जो मनुष्य के ऊपर लिखता है, वो एक समाज में जो जीवन प्रक्रिया है उसके बीच में स्थित है। मनुष्य मूलतः ऐतिहासिक है और मनुष्य द्वारा रचित घटनाओं, मूल्यों, संस्कृतियों को हम बेहतर तरीके से जान सकते हैं, क्योंकि इन घटनाओं का जो निर्माण है वो हमने किया है। मनुष्य बेसिकली क्या है, ऐतिहासिक है। ऐतिहासिक इसलिए है कि समाज में रह रहा है, सारी चीज़ें वो खुद रचित कर रहा है और अपने द्वारा रचित चीज़ों को मनुष्य बेहतर तरीके से जान सकता है। यहाँ पर तीन चार जो मूल कंसेप्ट है कि इतिहास का जो स्वरूप क्या है, इतिहास का स्वरूप है कि इतिहास मानव द्वारा निर्मित है। एक डिल्थे की एक और बेसिक कंसेप्ट है, वो चीज़ों को एक आत्म प्रकाशनीय रूप में या खुद से इवॉल्व हुई हुई, अंदर से भीतर से विकसित चीज़ों के रूप में उसको जीवन का अर्थ देता है। तो एक डिल्थे की इस कंसेप्ट को अपने को और समझना पड़ेगा कि आत्म प्रकाशनीय वस्तु के रूप में जीवन का अर्थ।
आत्म प्रकाशनीय वस्तु के रूप में जीवन का अर्थ है। डिल्थे का ये मानना है कि जीवन अपने आप में अर्थपूर्ण है, इसका कोई बाहरी अर्थ नहीं है। Life gets its meaning from within, not from outside. हम जीवन का अर्थ है अपने भीतर से ही लेते हैं, कोई बाहर से इसका अर्थ नहीं होता है। तो इसकी बेसिक चीज़ क्या है कि जीवन अपने आप में अर्थपूर्ण है, अपने आप में अर्थपूर्ण है, अर्थपूर्ण है, इसका कोई बाहरी अर्थ नहीं है, इसका कोई बाहरी अर्थ नहीं है, बाहरी अर्थ नहीं है। अपने रूट से ही ये अर्थ ले रहा है, बाहर से ये कोई अर्थ नहीं ले रहा है। जीवन अपने आप में ही अर्थपूर्ण है और इसकी कोई अमूर्त व्याख्या नहीं हो सकती। प्रत्येक युग का अर्थ मनुष्य द्वारा निर्मित वातावरण के अंतर संबंधों को व्यक्त करता है। इसकी कोई अमूर्त हम व्याख्या नहीं कर सकते। प्रत्येक युग में जो इसका जो मीनिंग है वो बेसिकली मनुष्य द्वारा निर्मित वातावरण के अंतर संबंधों को व्यक्त करता है। तो ये है बेसिकली आत्मप्रकाशनीय अर्थ में जीवन। युग का निर्माण बीते हुए युग पे होता है। प्रत्येक युग अपने से पिछले युग पर निर्मित होता है। वर्तमान भूतकाल से जुड़ा हुआ है, साथ में अर्थपूर्ण ढंग से संपूर्ण जो भूतकाल है उसको अपने अंदर समेटे हुए भी है। यानी इस आधार पे हम ये कहते हैं कि वर्तमान का निर्माण किस पे हो रहा है, प्रत्येक युग का निर्माण बीते हुए युग पर होता है, बीते युग पर या अतीत पर वर्तमान का निर्माण है, वर्तमान का निर्माण होता है। और वर्तमान अपने आप को अर्थपूर्ण ढंग से, अपने आप में अर्थपूर्ण ढंग से अतीत को समेटे हुए है और वर्तमान अर्थपूर्ण ढंग से अपने भीतर अतीत को समेटे हैं, अतीत को समेटे हुए।
वर्तमान बहुत ही अर्थपूर्ण ढंग से अपने भीतर अतीत को संपूर्ण जो भूतकाल है या अतीत को अपने भीतर समेटे हुए है। भूतकाल और वर्तमान के अंतर संबंधों को समझते हुए भी समझते हुए ही मनुष्य इतिहास का सही अर्थ समझ सकता है। यानी इतिहास से अब यहाँ पर आ जाती है संवाद वाली चीज़ कि भूत और वर्तमान में, अतीत और वर्तमान में निरंतर जो संवाद वाली चीज़ है वही इतिहास है। क्यों? क्योंकि भूतकाल और वर्तमान को जो अंतर संबंध है इसको समझते हुए मनुष्य इतिहास का सही अर्थ समझ सकता है। तो इस तरीके से भूतकाल अर्थपूर्ण ढंग से वर्तमान में शामिल है, उसकी व्याख्या मनुष्य के मस्तिष्क में हो रही है, मनुष्य के विचारों में हो रही है। और ये जो अर्थ है मनुष्य भूतकाल और अतीत का जो अर्थ है ये अपने भीतर ही इसका अर्थ उत्पन्न होता है, इसका कोई बाहरी संबंध नहीं होता। भूतकाल और अतीत का जो एक अंतर संबंध है ये इतिहासकार के मन में, मस्तिष्क में, उसके भीतर उत्पन्न होता है, इसका कोई बाहरी अर्थ नहीं है। और इस जो अर्थ है, ये जो मनुष्य का जो अर्थ है, इसका अवबोध का विकास व्यवहारिक जीवन की हमारी जो प्रैक्टिकल लाइफ की जो डिमांड्स हैं उसके अकॉर्डिंग होता है, वर्तमान की जो आवश्यकता होती है उसके अकॉर्डिंग होता है। इसलिए सबके अंदर इसको अगर देखा जाए तो इन तीनों में वही एक चीज़ आती है कि सभी इतिहास लास्ट में क्या हो जाता है, समसामयिक है। हालांकि ये डेफिनेशन क्रोचे की है, लेकिन आप डिल्थे में भी इस तरह की ये चीज़ देख सकते हैं। जब डिल्थे कहते हैं कि वर्तमान का निर्माण जो है वो बीते युग के फाउंडेशन पे होता है, वर्तमान अर्थपूर्ण ढंग से अपने को अपने भीतर अतीत को समेटे हुए है और भूतकाल और वर्तमान के अंतर संबंधों को समझते हुए ही मनुष्य इतिहास का सही अर्थ समझ सकता है। और ये अर्थ मानव के भीतर से उत्पन्न हो रहा है, कहीं बाहर से उत्पन्न नहीं हो रहा। और इस अर्थ का निर्माण व्यवहारिक जीवन के मांग के अकॉर्डिंग होता है। अगर हमारी डिमांड बदल गई, समय बदल गया, तो ये अर्थ चूंकि भीतर से निर्मित हो रहा है, हमारी डिमांड के अनुसार हो रहा है, तो ये अर्थ बदल भी जाएगा। यहाँ पर फिर वही व्यक्तिनिष्ठता वाली चीज़ हमारे सामने आ जाएगी। तो ये बेसिकली आत्म प्रकाशनीय जो भीतर से इवॉल्व हो रहा है उस अर्थ में ये चीज़ है। इसमें क्यों सुना सकता है कि अंदर से विकसित या जो सेल्फ डेवलप्ड जो इल्यूमिनेटेड जो मीनिंग है, इसकी अवधारणा ये किसकी है? आत्मप्रकाशनीय वस्तु के अर्थ में जीवन का अर्थ है, ये अवधारणा किसने दी है? ये अवधारणा डिल्थे ने दी है। अब डिल्थे पे एक चीज़ और आती है कि डिल्थे ऐतिहासिक ज्ञान का जो स्वभाव है ये क्या मानते हैं। इसमें एक चीज़ है ऐतिहासिक ज्ञान का स्वभाव, what is nature of historical knowledge, ऐतिहासिक ज्ञान का स्वभाव। बिल्कुल शॉर्ट में मैं कंसोलिडेटेड टू द पॉइंट में ये चीज़ें मैं बता रहा हूँ कि ऐतिहासिक ज्ञान डिल्थे के अनुसार इतिहास में जो है व्यक्ति प्रमुख मूल्य है और मूलभूत इकाई भी है। जो सबसे बेसिक यूनिट है वो व्यक्ति है और वो ही प्रमुख मूल्य है। तो ऐतिहासिक ज्ञान का स्वभाव क्या है पहले बेसिक, क्योंकि इतिहास के ज्ञान को जैसा मैंने बताया वेरम फैक्टम वीको के सिद्धांत के अनुसार मनुष्य जान सकता है क्योंकि मनुष्य द्वारा निर्मित है। तो बेसिक जो इकाई है, मूलभूत इकाई है, वो भी क्या क्या होगा, मनुष्य होगा और व्यक्ति ही प्रमुख मूल्य होगा। तो ऐतिहासिक ज्ञान में व्यक्ति प्रमुख मूल्य है, प्रमुख मूल्य है तथा मूलभूत इकाई भी है, मूलभूत इकाई भी है, मूलभूत इकाई भी है, मूलभूत इकाई भी मनुष्य ही है। क्योंकि प्रकृति के जो विज्ञान है बेसिकली जैसे इन्होंने चीज़ों को दो पार्ट्स में बांटा है, एक प्राकृतिक विज्ञान है और दूसरा हमें मानवीय विज्ञान कह सकते हैं, मानवीय जो ब्रांच है वो कह सकते हैं। प्रकृति का निर्माण मनुष्य ने नहीं किया इसलिए हम उसको क्लियरली नहीं जान सकते, लेकिन जो भी मानव आधारित चीज़ें हैं, मानव द्वारा रचित चीज़ें हैं, उसका निर्माण मनुष्य ने किया है इसलिए हम उसको बहुत अच्छी तरीके से जान सकते हैं। तो प्रकृति के जो विज्ञान है इसका कार्य केवल वर्णन करना है, नियमों का खोज करना है। ये डिल्थे कहते हैं कि प्रकृति क्या, जो प्राकृतिक विज्ञान है वो केवल डिस्क्राइब करती है, वर्णन करती है और उनमें नियमों की खोज करती है। जैसे मान लीजिए फिजिक्स की चीज़ है, गुरुत्वाकर्षण बल का न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण जो बल है उसकी खोज की, सिर पर उसके सेब गिरी, या गैलीलियो ने या कोपरनिकस ने जो ये बताया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो प्रकृत जो प्राकृतिक विज्ञान है इसका काम केवल वर्णन करना है और नियमों की खोज करना है। लेकिन जो सामाजिक विधा है, सामाजिक विज्ञान है जिसमें इतिहास भी है, इसका कार्य जो है वो मूल्य निर्धारण करना है। तो सामाजिक विधाओं का कार्य लक्ष्य और मूल्य निर्धारण करना है, लक्ष्य और मूल्य निर्धारण करना है, मूल्य निर्धारण करना है। जबकि विज्ञान मूल्य निर्धारित नहीं करती है, विज्ञान नियम बनाती है, नियम बताती है, उनकी खोज करती है, विज्ञान मूल्य निर्धारित नहीं कर सकती। अब आप देखिए कि मानव के जीवन में मूल्यों का कितना महत्व है और इन मूल्यों को हम जान भी सकते हैं, क्योंकि ये किसके द्वारा निर्मित हैं? ये मनुष्य के द्वारा, स्वयं के द्वारा निर्मित है। ऐतिहासिक विश्व मनुष्य द्वारा रचित व मस्तिष्क द्वारा प्रभावित दुनिया है, क्योंकि इतिहास की जो रचना किसने की है? मनुष्य ने की है। तो ऐतिहासिक ज्ञान का स्वरूप क्या है? ये मानव द्वारा रचित है। ऐतिहासिक ज्ञान क्या है? ये मानव द्वारा रचित है और मस्तिष्क द्वारा, मानव मस्तिष्क द्वारा प्रभावित है। यहाँ पर मनुष्य द्वारा रचित और मनुष्य द्वारा प्रभावित होने पर फिर वस्तुनिष्ठता वाली समस्या आ जाती है, वो संभव नहीं है। तो तीसरी चीज़ है ऐतिहासिक विश्व मानव द्वारा रचित, मानव द्वारा रचित वह प्रभावित है। ऐतिहासिक ज्ञान के स्वरूप और स्वभाव की बात कर रहा हूँ कि इसमें व्यक्ति प्रमुख मूल्य है और मूलभूत इकाई भी है, और यहाँ पर बेसिक काम इसका मूल्य निर्धारण करना है। और ऐतिहासिक विश्व, तीसरा ऐतिहासिक विश्व मानव द्वारा रचित वह मानव द्वारा प्रभावित है। अतः इतिहास की विषय वस्तु मानव द्वारा निर्मित कार्यवाही होंगे, जो भी गतिविधियां हैं वो होंगी, क्योंकि इतिहास, ऐतिहासिक विश्व मानव द्वारा रचित है तो इतिहास की जो विषय वस्तु है वो भी मानव द्वारा की गई कार्यवाही होंगी। अतः इतिहास की विषय वस्तु मानव गतिविधियां या मानव के कार्य हैं, गतिविधियां या कार्य है, मानव द्वारा रचित है, मानव द्वारा प्रभावित है। तो मानव किसका लिख रहा है? सब कुछ मानव के कार्यों का ही इसमें वर्णन है। ये मस्तिष्क की अभिव्यक्तियां हैं। इतिहास बेसिकली क्या है? ये मस्तिष्क की अभिव्यक्ति है। तो यहाँ पर मस्तिष्क की अभिव्यक्ति है, ये विचार रूप में है। तो मैंने बताया कि आदर्शवादी परंपरा क्या है, ये विचार पर बल देता है, यानी ये मस्तिष्क की अभिव्यक्तियां हैं।
ऐतिहासिक ज्ञान क्या है? बेसिकली मस्तिष्क की अभिव्यक्ति है, या ये सारे कार्य मस्तिष्क की अभिव्यक्ति हैं। They are expression of our mind and brain. और मस्तिष्क की अभिव्यक्ति होते हुए भी डिल्थे इनको इम्पर्सनल भी कहता है, निर्व्यक्तिक है। अब वैसे व्यक्तिक हो जाना चाहिए, ये चीज़ कहने में विरोधाभासी सी लगती है कि भाई मनुष्य के मस्तिष्क की उपज है, फिर ये इम्पर्सनल या निर्व्यक्तिक कैसे हैं? लेकिन डिल्थे फिर भी कहते हैं कि ये ऐतिहासिक विश्व मानव द्वारा रचित प्रभावित है, सारी गतिविधियां, ये मानव के कार्यों का वर्णन है, मस्तिष्क की अभिव्यक्तियां हैं। इतना सब होने के बावजूद भी ये जो है निर्व्यक्तिक है और तथ्यों पर आधारित होने के कारण ये निर्व्यक्तिक है। तो इसमें ऐतिहासिक ज्ञान के स्वरूप में चौथा पॉइंट ये हो जाएगा कि ये सभी क्या हैं, ये निर्व्यक्तिक हैं, निर्व्यक्तिक या इम्पर्सनल है, इट इज़ नॉट पर्सनल. इसमें व्यक्तिगत पूर्वाग्रह नहीं हो सकते, ये इम्पर्सनल है, ये निर्व्यक्तिक है। और निर्व्यक्तिक होने का कारण क्या बताता है कि ये तथ्यों पर आधारित है, तथ्यों पर आधारित होने के कारण। अब तथ्य वाली बात ये कहाँ से लेकर आ रहे हैं? ये रांके से लेकर आ रहे हैं। हालांकि रांके से पूरी तरह ये संतुष्ट नहीं थे। रांके कहता था इतिहासकार को वो बताना चाहिए जैसा था, और पूरी तरह तथ्यों पर आधारित इतिहास की बात करता है वो। लेकिन यहाँ पर व्याख्या आधारित इतिहास की बात हो रही है। लेकिन व्याख्या होने के बावजूद भी डिल्थे कहते हैं कि ये निर्व्यक्तिक है। और निर्व्यक्तिक क्यों है? क्योंकि ये तथ्यों पर आधारित होने के कारण इम्पर्सनल है या निर्व्यक्तिक है। ये व्याख्या डिल्थे इसकी करते हैं। मनुष्य की जो इतिहास है, मनुष्य के मस्तिष्क की उपज होने पर भी ये जो निर्व्यक्तिक सत्ताएं हैं, ये अपने आप को और अपने साथ रहने वाले मनुष्यों को भी प्रभावित करती हैं कि मनुष्य की मस्तिष्क की उपज है, ऐतिहासिक ज्ञान मनुष्य के मस्तिष्क की उपज है, ये बात मानी, और इसके बावजूद ये निर्व्यक्तिक है। और मनुष्य के मस्तिष्क की उपज होने के बावजूद भी ये जो निर्व्यक्तिक सत्ताएं हैं, इम्पर्सनल जो सत्ताएं हैं, ये बेसिकली।
अपने आप को और अपने साथ रहने वाले जो मनुष्य है, समाज है, इसको पूरी तरह से प्रभावित करती हैं। तो अगली विशेषता इसकी ये है कि निर्व्यक्तिक होने के बावजूद भी ये अपने आप, आप लिख लेना इसको कि मनुष्य के मस्तिष्क की उपज होने के बावजूद भी ये निर्व्यक्तिक सत्ताएँ मनुष्य और अपने आप को प्रभावित करती हैं, यानी मनुष्य वह स्वयं को प्रभावित भी करती हैं। तो फिर से रिपीट कर दूं, इनका जो कहने का अर्थ है कि मनुष्य के मस्तिष्क की उपज होने के बावजूद ये निर्व्यक्तिक सत्ताएं अपने आप को और अपने रहने वाले मनुष्य को प्रभावित करती हैं। मस्तिष्क प्रभावित और मस्तिष्क निर्मित इस विश्व में निर्व्यक्तिकता का जो विचार है ये विरोधाभासी लगता है कि हमने बनाया तो ये इम्पर्सनल या निर्व्यक्तिक कैसे हो गया, जब सारा इतिहास मस्तिष्क से निर्मित है, मानु मनुष्य द्वारा निर्मित है। जैसे मैंने बताया, ये कह रहे हैं कि आदर्शवादी परंपरा ही विचार पे ध्यान देती है, हमने बनाया है तो मस्तिष्क द्वारा निर्मित इस विश्व में ये निर्व्यक्तिकता कैसे रह सकती है। ये विचार विरोधाभासी जैसा लगता है, लेकिन फिर भी इस तरह की बात डिल्थे कहते हैं। संपूर्ण इतिहास इसी चीज़ को आगे करते हुए बाद में क्रोचे इसको ले जाते हैं कि संपूर्ण इतिहास विचारों का इतिहास है, और क्रोचे कहते हैं कि विचार का स्वरूप अल्टीमेटली ऐतिहासिक है। तो यहीं से डिल्थे के विचारों को आगे बढ़ाते बढ़ाते क्रोचे ने आगे बढ़ाया, क्रोचे के विचारों को collingwood ने आगे बढ़ाया। इतिहासकार का कार्य इस मस्तिष्क प्रभावित विश्व में ही होता है कि मस्तिष्क ने इस चीज़ का निर्माण किया है और इम्पर्सनल है, सारी चीज़ें हैं, और फिर इससे मस्तिष्क प्रभावित इस विश्व में इतिहासकार कार्य करता है। और इसी कारण से क्रोचे का जो जो अवधारणा है ये इस आदर्शवादी परंपरा में सबसे पहले क्रोचे से शुरुआत इसकी मानी जाती है। अब इसमें डिल्थे एक चीज़ और कहते हैं, डिल्थे ने ऐतिहासिक ज्ञान के निश्चित स्वरूप पर प्रश्न तो ज़रूर उठाया, लेकिन फिर भी इन्होंने कहा कि मानव निर्मित है इसलिए ये इम्पर्सनल है। क्रोचे और collingwood ने बाद में इसी डिल्थे वाली विचारधारा को आगे बढ़ाते हुए इसकी फिर व्याख्या की है, और इसी के साथ ये इतिहास की जो व्याख्या वाली जो टॉपिक है वो भी आपको बीच-बीच में यहाँ पर उसका रेफरेंस मिलता रहेगा। डिल्थे तार्किक चिंतन की अपेक्षा जीवन दर्शन के अनुयायी थे।
बहुत ही लॉजिकल तरीके से या तार्किक चिंतन को न मानकर जीवन दर्शन को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते थे। डिल्थे ने तीन प्रकार की अभिव्यक्तियाँ मानी हैं। ये इसमें एक किताब में लिखा हुआ था, इसको मैं ज़्यादा एलोबरेट तो नहीं करूँगा। तो उन तीन प्रकार की अभिव्यक्तियों में एक ना क्वेश्चन आ सकता है कि चौथी प्रकार, ये इसमें कौन सी डिल्थे की तीन प्रकार की अभिव्यक्तियों में शामिल नहीं है। तो डिल्थे की जो तीन प्रकार की अभिव्यक्तियाँ हैं वो है निर्णय है पहला, दूसरा कार्य है और तीसरा है अनुभव की अभिव्यक्तियाँ। तो नेक्स्ट इसमें आप लिख सकते हैं डिल्थे की तीन प्रकार की अभिव्यक्तियाँ। डिल्थे की तीन प्रकार की अभिव्यक्तियाँ, अभिव्यक्तियाँ, डिल्थे की तीन प्रकार की अभिव्यक्तियाँ। पहली जो अभिव्यक्ति है वो है निर्णय, दूसरा कार्य, दूसरा है कार्य एक्शन, पहला जजमेंट, दूसरा एक्शन, और तीसरे प्रकार की जो अभिव्यक्ति है वो है अनुभव की अभिव्यक्तियाँ, एक्सप्रेशन ऑफ एक्सपीरियंस, अनुभव की अभिव्यक्तियाँ। अब इसमें भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि डिल्थे ने की अभिव्यक्तियों में कौन सी अभिव्यक्ति शामिल नहीं है। तीसरी है अनुभव की अभिव्यक्तियाँ। इसके अलावा इन तीनों के अनुरूप दो प्रकार का अवबोध भी बताया है, एक प्रारंभिक अवबोध और दूसरा है उच्चतर अवबोध। तो दो प्रकार के अवबोध बताए हैं, पहला है प्रारंभिक अवबोध और दूसरा है उच्चतर, हायर, उच्चतर अवबोध। तो ये बेसिकली डिल्थे से रिलेटेड चीज़ थी। इसमें अपने को याद यही रखना है कि डिल्थे पहले व्यक्ति थे जिसने <clears throat> इतिहास को या जो मानवीय विज्ञान है उसको प्राकृतिक विज्ञान से अलग किया, वीको की थ्योरी को आगे बढ़ाते हुए, वीको के वेरम फैक्टम के सिस्टम को उसी के आधार पर आगे बढ़ाते हुए शुरुआत वीको ने की थी और इन्होंने इसको क्लियरली दो पार्ट में बांटा और ये कहा कि मनुष्य ऐतिहासिक ज्ञान का पूरा ज्ञान प्राप्त कर सकता है क्योंकि इतिहास का निर्माण मनुष्य ने किया है। और यहीं पर फिर वो ये कहता है कि ये सारा निर्माण है मनुष्य के मस्तिष्क में हो रहा है। मनुष्य के मस्तिष्क में होने के बावजूद इस सारे ज्ञान का स्वरूप कैसा है, इम्पर्सनल और या निर्व्यक्तिक ये ज्ञान है। तो यहाँ पर मनुष्य के मस्तिष्क में हो रहा है, इसलिए विचार प्रभाव जो प्रधान है, इसलिए डिल्थे ये जो आइडियलिस्टिक ट्रेडिशन है, आदर्शवादी परंपरा है, इसके पहले थिंकर माने जाते हैं। अब इसमें अगले जो दार्शनिक आएंगे वो आएंगे क्रोचे।
अगले जो दार्शनिक हैं वो आएंगे क्रोचे। क्रोचे इसमें अगले दार्शनिक हैं। क्रोचे की जो बेसिक जो कंसेप्ट है ये एक तो ये कहते हैं कि इतिहास इतिवृत्त से पहले है। क्रोचे कहते हैं कि संपूर्ण इतिहास समसामयिक है, ऑल हिस्ट्री इज कंटेम्प्रेरी, संपूर्ण इतिहास समसामयिक है या समसामयिक समकालीन जिसको कह सकते हैं ये है। तो क्रो-, क्रोचे इटली के दार्शनिक थे। क्रोचे का इटली और यूरोप के जो मॉरल एजुकेशन और वैल्यूज़ पर बहुत ज़्यादा, अ, प्रभाव था। He had very tremendous influence, uh, on the moral education of Italy particularly and Europe generally, बहुत ज़्यादा उनका प्रभाव था। और इनका जो जीवन काल है 1866 से ये 1952 तक का इनका समय रहा था। और collingwood इन्हीं के शिष्य थे, हालांकि काॅलिंगवुड की डेथ इनसे पहले हो गई थी, लेकिन collingwood के जो विचार हैं वो क्रोचे से ही मिलते हैं। क्रोचे, ए, बेसिकली, ए, विज्ञान विरोधी थे। इसकी मैं बेसिक दो चार चीज़ जो आपको सामान्यतः किताबों में नहीं मिलेगी, कई बार इस तरह के आ सकते हैं कि क्रोचे विज्ञान के बड़े समर्थक थे, क्रोचे विज्ञान के विरोधी थे। उन्होंने इतिहास को एक कला माना और कला में भी एक विशेष प्रकार का, विशेष प्रकार की कला माना है। तो इसकी बेसिक में चीज़ आप वो लिख लो कि ये विज्ञान विरोधी थे और ये है क्या, इतिहास को विशेष प्रकार की कला माना है या विशेष कला माना है। इनके शिष्य collingwood इतिहास को विज्ञान मानते हैं, लेकिन ये इतिहास को विशेष कला मानते हैं। ये बेसिकली नट सेल, बिल्कुल, नट सेल में एकदम क्रिस्टल फॉर्म में मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ कि ये, अ, विज्ञान विरोधी थे और, अ, इनके, इनके अनुसार जो ज्ञान का कार्य है वो क्या है, उपदेशात्मक है। क्रोचे के ज्ञान का कार्य बेसिकली क्या है, उपदेशात्मक। ये मॉरल, अ, अ, सिस्टम पे इनका इन्फ्लुएंस ज़्यादा था। इनके जो का जो है बेसिक क्रोचे के ज्ञान का जो मुख्य काम है वो उपदेशात्मक है। इसके आधार पर आप क्रोचे को समझ सकते हैं। क्रोचे, ए, एक्सप्रेशनिज्म या अभिव्यंजनावाद के भी जनक माने जाते हैं। तो एक इनकी जो बेसिक चीज़ है अभिव्यंजनावाद, एक्सप्रेशनिज्म।
अभिव्यंजनावाद या एक्सप्रेशनिज्म के भी प्रतिपादक ये माने जाते हैं। ये कहते हैं कि कला व्यक्तित्व की अनुभूति और अभिव्यंजना है। कला व्यक्तित्व की अनुभूति और अभिव्यंजना है। अनुभूति व अभिव्यंजना है। कला व्यक्तित्व की अनुभूति और अभिव्यंजना है। और एक चीज़ और बताते हैं कि ऐतिहासिक ज्ञान मनुष्य मानव ज्ञान प्राप्त करने का सबसे अच्छा रूप है। ये इनकी एक बेसिक डेफिनेशन है तो या बेसिक कंसेप्ट है। तो पहले हम इनकी जो बेसिक बुक्स को हम पहले लिख लेते हैं, क्योंकि ये फैक्चुअल क्वेश्चन आएंगे इसमें। बुक से रिलेटेड कोई चीज़ है तो उसमें अवधारणा की कोई चीज़ है नहीं। पांच सात इनके बुक्स और जर्नल्स हैं, उनकी, उनको हम पहले लिख लेते हैं। क्रोचे की पुस्तकें, क्रोचे की पुस्तकें। इनकी जो पहली पुस्तक है history its theory and practice, इतिहास इसके जो सिद्धांत और जो व्यवहार, ये इसकी पहली पुस्तक थी। History its theory and practice, ये इनकी सबसे जो प्रसिद्ध पुस्तक है। एक दूसरी इससे भी ज़्यादा प्रसिद्ध इनकी पुस्तक है फिलोसफी ऑफ द स्पिरिट या आत्मा का दर्शन। स्पिरिट या आत्मा का दर्शन, आत्मा का दर्शन, ये इनकी वैसे सबसे प्रसिद्ध पुस्तकों में से एक मानी जाती है। इन्होंने history of Naples से history of Italy from 1871 to 1915 ये पुस्तकें भी लिखी। History of Naples, Naples, history of Italy.
Italy from 1871, Italy का यूनिफिकेशन हुआ था तो 1915। ये इनकी अन्य प्रसिद्ध पुस्तक है। इसके अलावा history of Europe in the nineteen century, in the nineteenth century, 19वीं शताब्दी में यूरोप का इतिहास, ये इनकी एक अन्य प्रसिद्ध पुस्तक थी। इसके अलावा history of the story of liberty, ये 1938 में लिखी थी। हिस्ट्री ऑफ, इनको याद रख पाना बड़ा मुश्किल है। History of the, history of the मुझे भी याद नहीं है। Story of liberty, story of liberty, मुझे लगता है कि इन चीज़ों की तो अगर हम स्लाइड बना लें तो हमारा वक्त भी बचेगा। आगे से मैं इन चीज़ों की एक स्लाइड बना के आपको सामने दिखा के जहाँ पर इंटरप्रिटेशन है वो इंटरप्रिटेशन हो जाएगा, ताकि ये चीज़ें जल्दी भी हो जाए। History of the study, story of liberty, ये 1938 ईस्वी में, 1938 में ये पुस्तक आई थी। क्योंकि ये जो एक किताब है ई श्रीधरन की इतिहास दर्शन की, उसमें इसमें ब्रैकेट में ईयर भी दे रखा है कि किस वर्ष पब्लिश हुई। कई बार फैक्चुअल चीज़ इस तरह की पूछ ली जाती है कि ये पुस्तक किस वर्ष पब्लिश हुई, हालांकि उसका कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं है, लेकिन अपना एक क्वेश्चन गलत हो जाएगा। वैसे नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपकी अंडरस्टैंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन अपना नंबर है इसमें कट सकता है। तो history of the story of liberty. और एक इनकी जो पत्रिका या जर्नल प्रकाशित हुआ था ला क्रिटिस्का, ला क्रिटिस्का, तो मैं यहाँ लिख दूँ ला क्रिटिस्का, ये क्रिटिसिज्म से रिलेटेड होगा, इटालियन भाषा का ये शब्द है। ये पत्रिका इनकी प्रकाशित हुई थी। अब यहाँ पर जो क्रोचे से संबंधित कुछ डेफिनेशंस एग्जाम में आती हैं, उसके आधार पर या क्रोचे के जो प्रमुख विचार हैं, तीन चार जो डेफिनेशंस हैं, या नट सेल में एकदम क्रिस्टल फॉर्म में इनके जो विचार है, जिसके आधार पर इनकी जो पूरी फिलॉसफी है ये आपको समझ में आ जाएगी। इसमें पहली चीज़ तो है कि संपूर्ण इतिहास समसामयिक होता है, संपूर्ण इतिहास समसामयिक होता है या समकालीन होता है। तो इनकी जो प्रमुख कोटेशंस हैं वो आप लिख लो। प्रमुख विचार, संपूर्ण इतिहास समसामयिक, समकालीन, अंग्रेजी का एक शब्द आएगा कंटेम्प्रेरी, वो देख लेना, कंटेम्प्रेरी होता है। ये बेसिकली इनका सबसे इम्पोर्टेंट कोटेशन है। collingwood ये कहता है कि संपूर्ण इतिहास विचारों का इतिहास है, और ये क्रोचे ये कहते हैं कि संपूर्ण इतिहास से समसामयिक होता है या कंटेम्प्रेरी होता है। संपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएँ, लेकिन फिर भी ये कहता है कि संपूर्ण इतिहास तो समसामयिक होता है, लेकिन संपूर्ण जो ऐतिहासिक घटनाएँ हैं ये संपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएँ समसामयिक नहीं होती। संपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएँ समसामयिक नहीं होती, समसामयिक नहीं होती। अब ये संपूर्ण इतिहास समसामयिक होता है, लेकिन संपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएँ समसामयिक नहीं होती। केवल वो ही घटनाएँ समसामयिक हैं जिनकी वर्तमान में रेलेवेंस है या इम्पोर्टेंस है, क्योंकि फिर उनकी व्याख्या होगी इतिहासकार के मन में, उनका रिकंस्ट्रक्शन होगा वर्तमान की नीड के अनुसार। संपूर्ण इतिहासकार, संपूर्ण इतिहास समसामयिक क्यों है? समसामयिक इसलिए है कि हम अतीत का पुनर्निर्माण हम आज की वर्तमान की आवश्यकता के अनुसार, हम आज के समय के अनुसार हम अतीत का पुनर्निर्माण करते हैं। तो एक इनकी जो बाद में collingwood ने कहा भी था कि प्रत्येक युग को अपना इतिहास लिखना चाहिए। मैंने अभी क्रोचे बता दिया था शायद, उसको आप मुझे इस तरह से याद आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे देखा है, तो इसमें कई बार फ्लो में इस तरह की चीज़ बता दी जाती है कि प्रत्येक युग को अपना, प्रत्येक युग को अपना इतिहास लिखना चाहिए, ये collingwood ने कहा था। तो यहाँ पर ऐतिहासिक घटनाओं की समसामयिकता इसी एक चीज़ से पता लगती है, या इससे हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि सारी जो चीज़ें हैं वो वर्तमान संदर्भ में वर्तमान आवश्यकताओं के अनुसार उसकी व्याख्या की जाएगी। जैसे भारत में औपनिवेशिक शासन है तो ब्रिटिश काल में औपनिवेशिक शासन को जस्टिफाई किया गया, उसके लिए वाइट मैन बर्डन की थ्योरी भी दी गई रुडियार्ड किपलिंग के द्वारा, और औपनिवेशिक इतिहासकार आए, यहाँ तक कि इस तरह का नैरेटिव भी दिया गया कि भारतीय और पूरे एशियाई जो साहित्य है ये यूरोप की एक लाइब्रेरी की एक अलमारी से इसकी ज़्यादा वैल्यू नहीं है पूरे पूर्वी साहित्य की, यानी वो अपने तरीके से व्याख्या कर रहे थे। अब आज के समय में हम इन चीज़ों को अपने हिसाब से व्याख्या करते हैं। औपनिवेशिक शासन का स्वरूप क्या था, इसकी नए नए नैरेटिव बन रहे हैं कि किस तरीके से वो शोषण होता था। जैसे दादा भाई नौरोजी ने धन के निष्कासन का सिद्धांत दिया, आर सी दत्त ने इसकी फिर और इंटरप्रिटेशन किया। तो इस तरह से एक नई उसकी इंटरप्रिटेशन समकालीन आवश्यकताओं के अनुसार होती है। राष्ट्रवाद के संदर्भ में आज हम कई बार देख सकते हैं कि हम महाराणा प्रताप और अकबर के संदर्भ में ये जो विवाद चलता रहता है, ये भी इसकी समसामयिक व्याख्या के संदर्भ में ही ये विवाद है। तो संपूर्ण इतिहास समसामयिक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है, इसका अर्थ इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि भूतकाल का अस्तित्व केवल समकालीन लोगों के दिमाग में ही होता है। भूतकाल का जो अस्तित्व है ये समकालीन लोगों के दिमाग में ही होता है, इसके अलावा उसका अस्तित्व नहीं है, इसलिए संपूर्ण इतिहास समकालीन है। यानी भूतकाल का अस्तित्व, भूतकाल का अस्तित्व समकालीन लोगों के दिमाग में होता है। और यहाँ पे फिर वो वस्तुनिष्ठता पे प्रश्न चिन्ह लग जाता है, लोगों के दिमाग में होता है, दिमाग में होता है। तो सारा इतिहास समसामयिक है, लेकिन संपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएँ समसामयिक नहीं है। जैसे भारत का विभाजन है, भारत का विभाजन का मुद्दा ये हमेशा समसामयिक रहेगा, क्योंकि पाकिस्तानी इतिहासकार इसकी अलग से व्याख्या करेंगे, भारतीय इतिहासकार में इसकी अलग से व्याख्या होगी, भारत में मुस्लिम इतिहासकार इसकी अलग से व्याख्या करेंगे, क्योंकि वो इसकी आलोचना करते हैं कि इसने जैसे भारतीय इतिहासकार इसकी इस तरीके से व्याख्या करेंगे कि राष्ट्रवादी इतिहासकार की इससे अखंड भारत का विभाजन हो गया। भारतीय मुस्लिम इतिहासकार ये इस तरह से व्याख्या करेंगे कि इसके कारण भारतीय उपमहाद्वीप में इस्लाम की ताकतें तीन भागों में बट गई, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश में। पाकिस्तानी इतिहासकार इसकी अलग तरीके से व्याख्या कर सकते हैं और ब्रिटिश या यूरोपीय अमेरिकन इतिहासकार इसकी अलग तरीके से व्याख्या कर सकता है। कल को 200 वर्ष बाद में हो सकता है इसकी व्याख्या और तरीके से हो जाए, क्योंकि सौ साल पहले की अगर हम देखें तो यूरोप पूरा बारूद पे बैठा था, सुलग रहा था। आज भी थोड़ी समस्या है, फिर वो घूम फिर के वहीं आ गए हैं यूक्रेन के संकट के कारण। तो आप कल्पना कीजिए कि ऐसी लड़ाइयाँ, सोम और वुर्द की लड़ाई जो फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान लड़ी गई, जिसमें 9 लाख ब्रिटिश और फ्रेंच सैनिक मारे गए, 9 लाख जर्मन सैनिक मारे गए, छः सप्ताह की लड़ाई में, सात सप्ताह की लड़ाई में 1916 में जुलाई अगस्त में एक इंच ज़मीन आगे नहीं सरके। और वो देश सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद में एक यूरोपियन यूनियन बना लेते हैं, पुरानी दुश्मनी भूल गए और एक नई यूनियन बना ली, क्योंकि उन्होंने उसकी फिर नए समय के अनुसार व्याख्या करनी शुरू कर दी। 200-400 वर्ष बाद में हो सकता है कि भारत का फिर से ये एकीकरण हो जाए 100-200 साल बाद में, जब धार्मिक उन्माद और ये सारी चीज़ें समाप्त हो जाएं, राजनीति में धर्म का प्रभाव कहीं पे नहीं रहे, एक साइंस टेक्नोलॉजी इस तरह से डेवलपमेंट हो जाए, तो इस इतिहास की दोबारा से व्याख्या होगी। तो इसलिए ये जो मुद्दे हैं, पार्टीशन का मुद्दा, ये हमेशा समसामयिक रहेगा, लेकिन संपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएं समसामयिक नहीं होती। कुछ ऐसी घटनाएं हैं जैसे मान लीजिए इतिहास में छोटा मोटा मान लीजिए कुतुबुद्दीन ऐबक के पोलो खेलते समय मर गया, हुमायूं सीढ़ियों से गिरकर मर गया, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण घटना नहीं है। लेकिन गांधी की हत्या ये महत्वपूर्ण घटना है, गांधी की हत्या महत्वपूर्ण घटना है, उसकी बार बार ये इतिहासकारों को ये परेशान करेगी। तो जो समसामयिक होंगी वो वर्तमान में जिनकी इंटरप्रिटेशन की ज़रूरत होगी वो ही ऐतिहासिक घटनाएं होती हैं, वही वो वही इतिहास बेसिकली बनता है। तो यहाँ पर एक क्रोचे कहते हैं कि जो ऐतिहासिक ज्ञान है ये मानव ज्ञान का जो मनुष्य का जो ज्ञान को प्राप्त करने का, मनुष्य संबंधी ज्ञान प्राप्त करने का सबसे अच्छा स्रोत है। ऐतिहासिक ज्ञान मानव ज्ञान की प्राप्ति का सबसे अच्छा स्रोत है। ऐसी चीज़ डिल्थे के विचारों से भी ये निकल कर सामने आती है और क्रोचे भी इसी चीज़ को ये कहते हैं कि ऐतिहासिक ज्ञान मानव ज्ञान की प्राप्ति का सबसे अच्छा स्रोत है। इसके पीछे कारण भी यही है कि विचारों में सिमिलरिटी कई बार रिपीटेशन इसलिए लगता है कि ये तीनों ही आदर्शवादी विचारक हैं, तीनों ही ये आदर्शवादी विचारक हैं।
और एक इसकी और है कि वर्तमान अतीत को अपनी दृष्टि से देखता है, वर्तमान अतीत को अपनी दृष्टि से देखता है। ये इनकी एक अन्य डेफिनेशन है या विचार है, वर्तमान अतीत को अपनी दृष्टि से देखता है और इसी कारण सारा इतिहास क्या है, समसामयिक हो जाता है, अतीत को अपनी दृष्टि से देखता है। Past is reviewed according to present's need, present की आवश्यकताओं के अनुसार उसको देखा जाता है, व्यू किया जाता है, उसका रिव्यू किया जाता है। ये सारा अतीत के अनुसार होता है। एक मैंने आपको लिखाई दिया था कि इतिहास से विज्ञान को ये विज्ञान विरोधी हैं, ये सॉरी ये क्या है कि क्रोचे इतिहास को एक विशेष प्रकार की कला मानते हैं, विज्ञान नहीं मानते हैं। और क्रोचे बेसिकली विज्ञान विरोधी विचारक थे। इनको क्रोचे के बारे में अगर बेसिक के इसकी अवधारणा पे या से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए तो उसमें आपने को ये याद रखना है। क्रोचे प्राकृतिक विज्ञान को ज्ञान नहीं अपितु क्रिया मानते थे। नेक्स्ट इसमें यह है कि प्राकृतिक विज्ञान ज्ञान नहीं अपितु क्रिया है, ज्ञान नहीं अपितु क्रिया है। प्राकृतिक विज्ञान ज्ञान नहीं है अपितु एक क्रिया है। और ये कहते हैं कि विज्ञान के विचार दो प्रकार के हो सकते हैं, वस्तुपरक हो सकता है और अमूर्त हो सकता है। विज्ञान के दो तरह के विचार होते हैं, वस्तुपरक और अमूर्त विचार। और क्रोचे एक चीज़ पे और ऑब्जेक्शन करते हैं, वो ये कहते हैं कि जो दो प्रकार के जो निर्णय माने जाते हैं, एक निर्णयों के दो प्रकार के भेद हैं, जो सामान्य और व्यक्ति प्रधान, ये इस भेद को वो विरोध करते हैं। क्रोचे कहते हैं कि ये सामान्य या जनरल और इंडिविजुअल ये जो जजमेंट या निर्णय है, इस तरह का जो वर्गीकरण है ये गलत है और ये भ्रांतिपूर्ण है। बेसिकली ये क्या है कि सामा-, ये कहते हैं कि सामान्य तभी सार्थक है जब वो विशेष में प्रकट हो। तो सामान्य व व्यक्ति परक निर्णय का भेद भ्रांतिपूर्ण है।
सामान्य तभी सार्थक है जब वह विशेष में प्रकट हो, अतः इतिहास में सामान्य और विशेष का समन्वय होता है। ये मैंने शुरुआत में विशेषता में लिखाया था कि आदर्शवादी विचारधारा में इतिहास में सामान्य और विशेष का समन्वय होता है। तो यहाँ पर सामान्य तभी अर्थपूर्ण है जब वह विशेष में प्रकट हो। इस आधार पे ये इसको डिफेक्टिव मानते हैं अंतर को। सामान्य तभी अर्थपूर्ण है जब वह विशेष में प्रकट हो। सामान्य तभी अर्थपूर्ण होता है जब वह विशेष में प्रकट होता है। एक समसामयिक ऐतिहासिक प्रक्रिया में क्रोचे चार प्रकार के कारणों को उत्तरदायी मानता है। ये भी एक अच्छा इसमें प्रश्न आता है कि समसामयिक ऐतिहासिक प्रक्रिया में क्रोचे चार प्रकार के कारणों को उत्तरदायी मानता है। ये चार प्रकार के कारण क्या है? चार कारण। और ये किसमें है? समसामयिक ऐतिहासिक प्रक्रिया में। ऐतिहासिक प्रक्रिया में। ऐतिहासिक प्रक्रिया भी कौन सी? कंटेम्प्रेरी। इसमें चार कारण कौन कौन से हैं? पहला है कला, दूसरा है तर्क, तीसरा है नैतिक मूल्य और चौथा है आर्थिक कारण। पहला कला, दूसरा तर्क, तीसरा नैतिक मूल्य और चौथा है आर्थिक कारण। आर्थिक कारण को हम भौतिक कारण भी कह सकते हैं। तर्क के आधार पर कला के स्वरूप को जस्टिफाई किया जाता है, नैतिक मूल्यों के आधार पर यह जस्टिफाई किया जाता है कि ये कला है, इसका कोई मॉरल आधार भी है, इससे समाज को क्या फ़ायदा होना है। तो समसामयिक ऐतिहासिक प्रक्रिया के चार कारणों में कला, तर्क, नैतिक मूल्य और आर्थिक कारण है। इसमें एग्जाम में एक अच्छा प्रश्न बन जाता है कि क्रोचे के अनुसार कौन से इन चार कारणों में नहीं है। इन ये जो चार कारण हैं ये समसामयिक ऐतिहासिक प्रक्रिया को निर्धारित करते हैं। ऐतिहासिक प्रक्रिया को ये चार कारण निर्धारित भी करते हैं। कलाकार जो बेसिकली देखता है उसका वर्णन करता है, लेकिन इतिहासकार को ये देखना पड़ता है कि उसने जो देखा है या उसके पास जो स्रोत हैं वो बेसिकली वो देख रहा है वो सही है या गलत है। तो ये कलाकार और इतिहासकार में बेसिकली फ़र्क है। यहाँ पर एक बेसिक अंतर इस आधार पर वो कहता है कि कला बेसिकली क्या है, कला एक संभाव्यता है, संभावना है, जबकि जो इतिहास है वो एक अभिव्यक्ति है और जो वास्तविक संभावना के अंतर्गत ही ये जो इतिहास से शामिल होता है, क्योंकि संभावना जो अभिव्यक्त रूप है वो इस संभावना का ही एक पक्ष है, इसलिए इतिहास भी इसी एक, एक कला का ही पार्ट है। और इस आधार पर क्रोचे अपने इस कथन को भी जस्टिफाई करते हैं कि इतिहास एक विशेष प्रकार की कला है। तो पहले आप इसमें दो तीन लाइनें लिख लें, मैं इसको फिर से एलोबरेट कर दूंगा। तो इसमें पहली चीज़ ये है कि कलाकार जो देखता है उसका वर्णन करता है। इतिहास एक विशेष कला क्यों है इसको एक्सप्लेन कर रहा है। कलाकार जो देखता है उसका वर्णन करता है, उसको अभिव्यक्त करता है। कलाकार के सामने जो चीज़ आई वो उसका वर्णन करेगा और उसको अभिव्यक्त कर देगा, लेकिन इतिहासकार को देखना पड़ता है कि जो देख रहा है वो सत्य है या नहीं। इतिहासकार को देखना पड़ता है कि वह जो देख रहा है वह सत्य है या नहीं, क्योंकि कला के बारे में तो कहा जाता है जैसे जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, लेखक भी कलाकार हैं, लेकिन इतिहासकार उस तरह की एक कपोल काल्पनिक चीज़ों को नहीं लिख सकता। आर्टिस्ट, पोइट, लेखक, साहित्यकार, ये सब एक मन की इमेजिनेशन से भी चीज़ लिख सकते हैं, लेकिन इतिहासकार को देखना पड़ रहा है पड़ता है कि वो जो देख रहा है या सही है। कलाकार, लेखक र्यूमर्स के आधार पर, अपनी इमेजिनेशन के आधार पर उसमें मन चाहे इंटरप्रिटेशन कर सकता है, लेकिन इतिहासकार को उसमें सत्य को देखना पड़ता है। तो कला संभावना जो है संभाव्य सत्य की अभिव्यक्ति है, जबकि इतिहास वस्तुनिष्ठ सत्य की अभिव्यक्ति है। ये कला और इतिहास में एक बेसिक संबंध है। कला संभाव्य सत्य की पॉसिबल ट्रुथ अभिव्यक्ति है। Art is expression of a possible truth, whereas history is expression of a objective truth. कला संभाव्य सत्य की अभिव्यक्ति है, जबकि इतिहास वस्तुनिष्ठ सत्य की अभिव्यक्ति है। यहाँ पे बात वस्तुनिष्ठता की कर देते हैं, लेकिन ये प्रश्न तो आ, हम उठाते हैं कि यहाँ पे क्या आइडिया द्वारा निर्मित समकालीन है, मनुष्य के मस्तिष्क में निर्मित है, वो वस्तुनिष्ठ होगा या नहीं। ये तो अपने आप को वस्तुनिष्ठ ही मान रहे हैं, वस्तुनिष्ठ सत्य की अभिव्यक्ति है।
वस्तुनिष्ठ सत्य की जो है अभिव्यक्ति है। वास्तविकता जो है वो संभावना के अंतर्गत होती है, इसलिए इतिहास क्या है, कला का ही पक्ष है। इतिहास वास्तविक है तो वास्तविकता संभावना का ही एक पक्ष है, संभावना के अंतर्गत है, इसलिए इतिहास कला का ही एक पक्ष है। इसीलिए क्रोचे ये कहते हैं कि इतिहास एक विशेष प्रकार की कला है, इतिहास कला का ही एक पक्ष है, इतिहास कला का ही एक पक्ष है। ये बेसिकली कला के पक्ष में इसको विशेष प्रकार की कला बताने वाली बहुत बात है, वो यहाँ पर जस्टिफाई होती है क्रोचे के विचारों में। और क्रोचे ये भी कहते हैं कि इतिहास व्यक्तित्व की जो प्रक्रिया है उसको प्रकट करता है। इतिहास, इतिहास व्यक्तित्व की प्रक्रिया को प्रकट करता है, प्रक्रिया को प्रकट करता है। तो ये बेसिकली क्रोचे के विचार हैं। अब यहाँ पर एक क्रोचे से संबंधित एक छोटा सा पॉइंट और रह जाता है, वो है chronology. What is relation between chronology and history. ये अंतर क्रोचे ने बहुत ही सुंदर ढंग से व्यक्त किया है। तो इतिवृत्त और इतिहास में अंतर, या इतिहास व इतिवृत्त में अंतर, ये बेसिकली हिस्ट्री और क्रोनोलॉजी में जो अंतर है वो बेसिकली ये यहाँ पर बताने की कोशिश हो रही है। तो इसमें पहला है कि इतिवृत्त में या जो इतिहास है इसमें सार्वभौमिक तथ्य होते हैं, और जबकि इतिवृत्त में क्रोनोलॉजी में निजी तथ्य होते हैं। तो पहला अंतर है कि इतिहास में कैसे तत्व हैं, सार्वभौमिक। मैं बड़ा टेलीग्राफिक लैंग्वेज में लिख रहा हूँ वक्त की नज़ाकत को देखते हुए। यहाँ पर जबकि इतिवृत्त में कैसे तथ्य होते हैं, इतिवृत्त में होते हैं व्यक्तिगत, व्यक्तिगत तथ्य, क्रोनोलॉजी में व्यक्तिगत तथ्य होते हैं। दूसरा ये है कि जो इतिहास है वो समसामयिक होता है, इतिवृत्त कभी समसामयिक नहीं होता। ये समसामयिक होता है, जबकि इतिवृत्त समसामयिक नहीं होता, समसामयिक नहीं होता। समसामयिक आप अपने आप इसमें लिख लेना। तीसरा जो बेसिक अंतर है वो ये है कि इतिहास में जो घटनाएं हैं उनमें संबद्धता होती है, घटनाओं में संबद्धता।
एक सीक्वेंस होती है होती है और यहाँ संबद्धता नहीं होती है। घटनाओं में कोई संबद्धता नहीं होती है। एक इतिहास में तार्किक व्यवस्था होती है, जबकि क्रोनोलॉजी में एक कालक्रम की व्यवस्था ही रह सकती है। जो इतिहास में जो व्यवस्था होती है वो लॉजिकल होती है, तार्किक व्यवस्था होती है, जबकि इसमें क्या होता है, समय क्रम होता है, बस समय का ये क्रम होता है। इतिहास जो है ये पहले होता है और इतिवृत्त बाद में। ये बहुत महत्वपूर्ण अंतर है। ये तो शुरुआत में ही आप और चीज़ याद रहे न रहे, इतिहास पहले होता है, ये चीज़ आपको याद रखनी है, और इतिवृत्त बाद में होता है, इतिवृत्त बाद में होता है। और एक और अंतर इसमें समझ सकते हैं कि जो इतिहास है ये जीवंत इतिवृत्त है, जीवंत इतिवृत्त है, जबकि इतिवृत्त मृत इतिहास है। इतिवृत्त क्या है? ये मृत इतिहास है। ये बेसिक एक अंतर अपने आप को हमें इतिहास और इतिवृत्त में समझना होगा। ये <clears throat> सबसे महत्वपूर्ण आपको ये याद रखना है कि इतिहास पहले होता है, इतिवृत्त बाद में होता है। और अगर इतिहास जब मृत हो जाए तो वो क्रोनोलॉजी का रूप ले लेती है। क्रोनोलॉजी में एक समय क्रम जरूर होता है, लेकिन इसमें एक तार्किक व्यवस्था नहीं होती है। तो एक ये भी बेसिक इसमें अंतर अपने को समझना है। अब एक इसमें लास्ट का टॉपिक बचता है collingwood. हालांकि समय काफ़ी हो गया है, लेकिन मैं आज ही की क्लास में मैं चाहता हूँ कि इन तीनों आदर्शवादी विचारकों को यहीं पे पूरा किया जाए। तो तीसरा विचारक है R G Collingwood, R G Collingwood, और इनका जो समय है ये अठारह सौ निवासी से उन्नीस सौ तैंतालीस का समय था। ब्रिटेन के इतिहासकार थे उन्नीस सौ तैंतालीस। क्रोचे के शिष्य थे, हालांकि क्रोचे से पहले ही इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये मूलतः ब्रिटिश थे। ब्रिटेन में भी ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में ये शिक्षक थे। ऑक्सफोर्ड में शिक्षक और दर्शन शास्त्र से रिलेटेड भी थे। ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में अध्ययन कराते थे, वहाँ शोधपीठ में थे ये। तो ये R G Collingwood, Robin George Collingwood इनका पूरा नाम है, आर जी काॅलिंगवुड या रॉबिन जॉर्ज collingwood.
Robin George Collingwood. Collingwood की जो बेसिक चीज़ है वो कहते हैं कि ये इतिहास एक ऐसा विज्ञान है जो कि जो ऐसी घटनाओं का अध्ययन करता है जो प्रत्यक्ष रूप से तो हमें प्राप्त नहीं होती है, लेकिन उन प्राप्त जो भी साक्ष्य हैं उनके आधार पर हम अनुमान लगा लेते हैं। तो इतिहास को वो एक ऐसे विज्ञान के रूप में वर्णित करते हैं जिसका प्रत्यक्ष रूप से कोई हमें नॉलेज नहीं होता है, प्रत्यक्ष रूप से कोई नॉलेज नहीं है, लेकिन हमारे पास या प्रत्यक्ष रूप से कोई साक्ष्य जो हमें जिसका जो है ऐसी घटनाएं जो प्रत्यक्ष रूप से अप्राप्य हैं, लेकिन उनके बारे में हमें कोई ना कोई साक्ष्य मिल जाता है, और ये जो साक्ष्य है ये इन साक्ष्यों के आधार पर हम इसका अनुमान लगा लेते हैं और हम अपने मन में फिर उसका कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। तो ये बेसिकली इतिहास को एक स्वायत्त अनुशासन के रूप में मानते थे, इतिहास को एक स्वायत्त अनुशासन के रूप में मानते थे, स्वायत्त अनुशासन के रूप में मानते थे। कॉलिंगवुड की जो प्रमुख किताबें हैं ये चार किताबें हैं, ये एग्ज़ाम के हिसाब से अपने को याद रखनी है। प्रमुख जो पुस्तकें हैं ये चार पुस्तकें हैं। एग्ज़ाम में ये बेसिकली फैक्चुअल चीज़ें होंगी। देखो मुझे तो इसकी दो किताबें याद रहती हैं, दो कभी याद ही नहीं रहती, मेरे को भी ये लिख के ही याद करनी पड़ेंगी। पहली जो इनकी किताब द फिलोसफी ऑफ हिस्ट्री और द आइडिया ऑफ हिस्ट्री, ये तो आपको सभी को याद रह जाती हैं। अगली रिलीजन एंड फिलोसफी है और एक है स्पेकुम मेंटिस नाम से इन्होंने एक किताब लिखी थी। तो इन चार किताबों को या इनके जो पत्र हैं, जर्नल है जो प्रकाशित हुए हैं, ये अपने को नाम अपने को याद रखने होंगे। तो पहली है द फिलोसफी ऑफ हिस्ट्री, ये बेसिकली पत्र के रूप में है, the philosophy of history, the philosophy of history. और स्टूडेंट्स के हिसाब से मैंने इनका ये जो वर्ष भी लिखा है, क्योंकि अलग-अलग जगह एक किताब में ये मिलते भी नहीं है। ये 1930 में प्रकाशित इनके जो पत्र का एक कंपाइलेशन है द फिलोसफी ऑफ हिस्ट्री। दूसरी जो इनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है the idea of history, idea of history, ये पुस्तक बेसिकली इनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा इससे हुई थी और ये इनके मरने के बाद में 1945 में it was posthumously published 1945 the idea of history. तीसरी इनकी पुस्तक है रिलीजन एंड फिलोसफी जो 1916 में प्रकाशित हुई, Religion and philosophy, religion and philosophy, ये 1916 में प्रकाशित हुई थी। और चौथा इनका एक जो पुस्तक है स्पेकुम मेंटिस, मेंटिस, ये वर्ष 1924 में प्रकाशित हुई थी। वर्ष मैं इसलिए लिख रहा हूँ कि कई बार अपनी किस्मत ख़राब हो तो वो सीधा ये पूछ लेंगे कि आइडिया ऑफ हिस्ट्री कौन से वर्ष प्रकाशित हुई, किताब ध्यान है लेकिन अपने को प्रकाशन का वर्ष नहीं ध्यान। या ये पूछ लें कि इनमें से कौन सा कथन असत्य है, आइडिया ऑफ हिस्ट्री किताब भी ध्यान है, इनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुई। तो, अ, कई बार गैर ज़रूरी चीज़ें भी, अ, पता नहीं पेपर बनाने वाला कैसा भी बना सकता है। तो मुझे ऐसा लगा कि ये चार किताबें हैं, ये किताबें आपको इसमें याद होनी चाहिए। और <clears throat> ये जो इनकी पुस्तक है फिलोसफी ऑफ हिस्ट्री, इसमें इन्होंने, अ, जो, अ, लेटर है फिलोसफी, अ, ऑफ हिस्ट्री के जो ये पत्र 1930 में प्रकाशित हुए, इसमें उन्होंने ऐतिहासिक सापेक्षवाद को जस्टिफाई किया, यानी हिस्टोरिकल रिलेटिविज्म या ऐतिहासिक सा-, जो सापेक्षवाद है इसका, अ, इन्होंने जस्टिफाई किया या इसको डिफेंड किया है कि हिस्टोरिकल रिलेटिविज्म को इन्होंने डिफेंड किया है। बेसिकली, हिस्टोरिकल रिलेटिविज्म का अर्थ है कि सभी इतिहास जो लिखित इतिहास है ये व्याख्या पर आधारित होता है, इसलिए सारा इतिहास क्या होगा, रिलेटिव होगा, तुलनात्मक होगा। इसके पीछे लॉजिक ये है कि सारा इतिहास व्याख्या पर आधारित है, व्याख्या पर आधारित है तो ये तुलनात्मक होगा। ऐतिहासिक सापेक्षवाद का बेसिक अर्थ ही यह है। मैं फिर से रिपीट कर दूं कि सारा इतिहास व्याख्या पर आधारित है और, अ, इसलिए, अ, इतिहास में जो चीज़ें हैं वो तुलनात्मक या सापेक्ष ही होंगी। अब इसकी, अ, जो बेसिक, अ, जो कुछ कोटेशंस हैं वो स्टूडेंट्स को ज़रूर लिख लेनी चाहिए। चार पांच कोटेशंस हैं वो मैंने बिल्कुल ब्रीफ में इनको, अ, कंपाइल की है मैंने। एक तो सबसे फेमस कोटेशन इनकी है कि संपूर्ण इतिहास विचारों का इतिहास है, संपूर्ण इतिहास विचारों का इतिहास है। विचारों का इतिहास इस अर्थ में है कि <clears throat> विचारों का इतिहास इतिहासकार के मस्तिष्क में भूतकाल के विचारों का पुनर्जीवन के रूप में है, क्योंकि इतिहासकार के मस्तिष्क में उसका विचार निर्माण होता है। तो यहाँ पर ये जो आदर्शवादी परंपरा है इसका ये चरम, it is culmination of the idealism, कि संपूर्ण इतिहास क्या है, विचारों का इतिहास है। और विचारों के इतिहास के अर्थ में इसको इस रूप में समझ सकते हैं कि विचारों का इतिहास ये है कि इतिहासकार के मस्तिष्क में भूतकाल के विचारों का पुनर्निर्माण होता है। तो इसके जो प्रमुख विचार या कोटेशंस हैं collingwood के, वो ये हैं कि समस्त इतिहास विचारों का इतिहास है। समस्त इतिहास विचारों का इतिहास है। ये टॉपिक कभी मेरे को अभी एग्ज़ाम नज़दीक है और मेरी बहुत सारी ऑनलाइन क्लासेज के कमिटमेंट हैं, बाद में मैं निश्चित रूप से इनको एक सवा घंटे में हर विचारक को कभी डिटेल में मेरे को मौका मिला और मिलेगा भी। अब इस फील्ड में काम करना शुरू किया है तो अब इसमें आनंद भी आ रहा है, तो इसको मैं बाद में कराऊंगा। अभी तो मेरी मजबूरी है कि 20-25 मिनट में हर विचारक को कंपा वो कराना पड़ रहा है, कवर कराना पड़ रहा है वक्त की कमी के मद्देनज़र। दूसरी इनकी जो कोटेशन है कि प्रत्येक युग को अपना इतिहास फिर से लिखना चाहिए। ये मैंने पहले गलती से डिल्थे का बता, सॉरी क्रोचे का बता दिया था। प्रत्येक युग का को अपना इतिहास, क्योंकि विचार का ही है तो भाई, और संपूर्ण इतिहास से समसामयिक है जैसा क्रोचे कहते हैं, तो समसामयिक है तो भाई दोबारा लिख लो अपना इतिहास। प्रत्येक युग को अपना इतिहास से फिर से लिखना चाहिए या दोबारा लिखना चाहिए। यानी अब यहाँ पर वही वस्तुनिष्ठता पर प्रश्न चिन्ह आ जाता है कि वस्तुनिष्ठ कहाँ पे हुआ, फिर तो इतिहास व्यक्तिनिष्ठ हो गया। आपको ज़रूरत के अनुसार अगले साल अलग ज़रूरत है, आज इस साल अलग ज़रूरत है, अपना इतिहास फिर से लिखना चाहिए। इस चीज़ पे मेरे को 1984 जो जॉर्ज ऑरवेल की पुस्तक है उसमें वो चीज़ याद आ जाती है जहाँ पर बिग ब्रदर के नेतृत्व में एक ओशिनिया जो राज्य था वहाँ पे हर चीज़ दोबारा री इंटरप्रेट होती है। फॉर एग्जांपल वहाँ पर लोगों का ब्रेन वॉश इस तरह से किया जाता है, जैसे मान लीजिए कि इस साल हमें दो करोड़ टन अनाज उत्पादन करना है और हम हमारे पास अनाज उत्पादन मान लीजिए डेढ़ करोड़ टन ही हुआ, तो हम इतिहास, हम जो भी हिस्ट्री की जो बुक्स हैं स्टूडेंट्स की सिलेबस की, न्यूज़पेपर, सरकारी आंकड़े, उनको दोबारा लिखेंगे कि हमारा टारगेट बेसिकली सवा करोड़ टन था, लेकिन हमने डेढ़ करोड़ टन अनाज उत्पादन किया है। लोगों को पीछे का सारी चीज़ें भुला दी जाएंगी। तो यहाँ पर <laughs> सारी जो चीज़ें मुझे कई बार इनको पढ़ता हूँ तो देखता हूँ तो जॉर्ज ऑरवेल का 1984 याद आ जाता है। कभी इस पर बुक रिव्यू में कभी चर्चा करेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग नॉवल है पढ़ना। वो समसामयिकता वाली बात <clears throat> यहाँ पर आ जाती है। दोबारा लिखना, अब कितने बार लिखोगे, रोज़ आपकी ज़रूरत बदल गई, रोज़ आप अपना नया इतिहास लिख रहे हैं, फिर <clears throat> अलग अलग दृष्टिकोण का इतिहास होगा तो इतिहास में <clears throat> टकराव भी होगा। वर्तमान में ये जो विचारधाराओं का टकराव है, अलग अलग नैरेटिव्स का टकराव है, उसके पीछे कारण भी शायद यही है, क्योंकि सभी इसी आदर्शवादी परंपरा से अपना इंस्पिरेशन लेते हुए इतिहास लिख रहे हैं। तीसरा ये है कि इतिहासकार के लिए किसी घटना का अर्थ यह है कि उस व्यक्ति के मस्तिष्क का विचार, घटना का अर्थ है उस व्यक्ति के मस्तिष्क का विचार जिसके कारण वह घटना घटित हुई। ये भी एक फेमस कोटेशन है इतिहासकार के लिए। किसी घटना का अर्थ है उस व्यक्ति के मस्तिष्क का विचार जिसके कारण यह घटना घटित हुई। बात तो ये सही है, अगर हम देखें सेकेंड वर्ल्ड वार क्यों हुआ, हिटलर के कारण हुआ, तो अगर ए, किसी घटना का अर्थ ये है कि हिटलर के मस्तिष्क के कारण ये चीज़ें, ये सारी चीज़ें घटित हुई, तो कुछ सीमा तक तो ये जस्टिफाई भी होता है, लेकिन अपने को क्या सही है क्या गलत है उस पर नहीं जाना, अपने को एग्ज़ाम के ओरिएंटेशन से इसमें चीज़ें देखनी है। नेक्स्ट है, प्रत्येक विचार स्वरूपतः ऐतिहासिक होता है। स्वरूपतः ऐतिहासिक होता है। प्रत्येक विचार स्वरूपतः ऐतिहासिक होता है। ये इनका जो नेक्स्ट इनकी जो फेमस लाइन है। और एक इसमें इनकी और है कि इसमें फेमस इनकी कोटेशन है कि विशेष ऐतिहासिक घटना में एक व्यक्ति जो देखता है उसे दूसरा व्यक्ति नहीं देख सकता। ये एक मेरी इम्पोर्टेंट की भी कोटेशन लिखी हुई है कि विशेष ऐतिहासिक घटना में एक व्यक्ति जो देखता है उसे दूसरा व्यक्ति नहीं देख सकता। यहाँ पर फिर इतिहास व्यक्तिनिष्ठ हो जाता है। ये इसलिए मैं ये डेफिनेशन मैंने विशेष रूप से इन नोट्स में लिखी है कि collingwood ने कहा है कि विशेष ऐतिहासिक घटना में एक व्यक्ति जो देखता है उसे दूसरा व्यक्ति नहीं देख सकता। विशेष ऐतिहासिक घटना में जो एक व्यक्ति देखता है देखता है उसे दूसरा व्यक्ति नहीं देख सकता।
नहीं देख सकता। ये इनकी बहुत फेमस कोटेशन है। अब collingwood के बारे में शुरुआती क्लास में मैंने बताया था कि collingwood के दो अन्य सिद्धांत या जो विधा है उनके ऊपर वो और चर्चा करता है। एक तो कैंची और गोंद का सिद्धांत collingwood ने दिया है। collingwood के जो अन्य सिद्धांत हैं वो सीजर एंड पेस्ट या कैंची एवं गोंद का सिद्धांत दिया है। इसमें जो तथ्य जिस रूप में है, रांके वाली परंपरा के अनुसार जो जिस रूप में जो तथ्य जैसे थे वैसा ही उनको कॉपी पेस्ट कर दिया जाता है, कैंची से काट के चिपका दिया जाता है। यानी इस चीज़ की ये नाम इन्होंने दिया है, हालांकि ये सिद्धांत इससे ये सहमत नहीं है। इस चीज़ को भी आप विशेष रूप से ध्यान रखना। यहाँ पर तथ्य प्रमुख होते हैं। मैं फिर से पहली क्लास में भी मैंने इस चीज़ पे बताया था कि कैंची एवं गोंद सिद्धांत में तथ्य प्रमुख होते हैं। ये नाम इन्होंने दिया है रांके की परंपरा और उससे पहले जो पुरानी परंपरा के जो इतिहासकार थे वो सारे केवल तथ्यों को जैसा था वैसा रख देते थे। तथ्यों का इंटरप्रिटेशन वाली जो चीज़ आई है वो कबूतरी सुराग वाली चीज़ आई है, कबूतरी सुराग की चीज़। इसके अंदर बेसिकली ये होता है कि यहाँ पर सभी जो ये मानता है कि सभी लिखित इतिहास व्याख्या पर आधारित है। तो यहाँ पर लिखित इतिहास को ये व्याख्या पर आधारित मानता है और व्याख्या पर आधारित मानता है। और व्याख्या पर आधारित होने के कारण अब ये फिर से मैंने इतिहास ऐतिहासिक व्याख्या वाली चीज़ आ गई। ये जो अपनी तीसरी क्लास में व्याख्या वाली चीज़ और ये सारी ऑब्जेक्टिविटी या वस्तुनिष्ठता वाली चीज़ है वो भी यहाँ पे रिपीट हो रही है। चीज़ें टॉपिक एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं, कनेक्टेड हैं। collingwood अपनी आत्मकथा में लिखता है कि हम एक ऐसे युग की दहलीज पर खड़े हैं। ये मैंने बहुत ही इम्पोर्टेंट मेरे को ये लाइन लगी इसलिए मैंने इसको लिखा है। मैं पढ़ के बता दूं, लिखने में क्यों चूँकि वक्त लगेगा। collingwood ये कहते हैं अपने आत्मकथा में लिखा है कि हम एक ऐसे युग की दहलीज पर खड़े हैं जिसमें दुनिया के लिए इतिहास उतना ही महत्वपूर्ण होगा जितना सोलहवीं से उन्नीस या सोलह सौ से उन्नीस सौ के बीच में प्राकृतिक विज्ञान था। यानी ये कहते हैं कि इतिहास को ये प्राकृतिक विज्ञान की तरह उस लेवल पे ले आए। डिल्थे ने उस चीज़ की शुरुआत की थी, वीको ने उसको बताया था वेरम फैक्टम के आधार पर। फिर डिल्थे ने कहा था कि इतिहास मानव निर्मित है, इसलिए उसकी विज्ञान की तरह उस पर हंड्रेड, विज्ञान से भी ज़्यादा इस पर हंड्रेड परसेंट नॉलेज हम प्राप्त कर सकते हैं प्राकृतिक विज्ञान से ज़्यादा। तो इस आधार पर collingwood ने लिखा है कि हम एक ऐसे युग की दहलीज पर खड़े हैं जहाँ पर दुनिया के लिए इतिहास उतना ही महत्वपूर्ण होगा जितना 1600 से 1900 ईस्वी के बीच में प्राकृतिक विज्ञान था। यानी इतिहास को ये विज्ञान वाली कैटेगरी तक ला पाने में ये सक्षम हो गए थे और ये इनका और कॉन्फिडेंस या कॉन्फिडेंस ही बोल रहा था। आदर्शवादी परंपरा में ये collingwood के विचारों में ये चरम पर पहुंच गया था। तो अपना आदर्शवादी परंपरा का ये टॉपिक हो चुका है। इसके बाद में अपना जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो नेक्स्ट टॉपिक उत्तर आधुनिकवाद और एंड ऑफ हिस्ट्री से रिलेटेड होगा। ये टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है, इसको भी मैं कोशिश यही करूँगा कि एक एक क्लास में ही हो जाए। इसके बाद में परिकल्पनात्मक इतिहास दर्शन में Vico, Herder, Hegel, Marx, Spengler, Toynbee, इन सब चीज़ों पे इनमें हम एक क्लास में दो दो दार्शनिक लेंगे तो लगभग चार पांच क्लास में, चार क्लास में शायद हम पहले सेक्शन को पूरा हम कवर कर लेंगे। टोटल 10-12 घंटे की क्लास में ये पहला सेक्शन हो जाएगा। इतने में ही मेरे को ये उम्मीद है कि बीस एक घंटे की क्लास में हम ये टॉपिक पूरा कवर कर लेंगे। इसके बाद मैं कोशिश ये करूँगा कि लगभग डेढ़ सौ से दो सौ प्रश्न मैं आपको क्वेश्चन आंसर के ज़रिए भी इनको अगर वक्त अलाउ करता है तो मैं इसकी व्याख्या करके आपको बताऊंगा। तो चलिए नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं। Thank you.